अगर मैं Tissue System डिस्कस कर रही हूँ, for example if I am discussing epidermal tissue system of root, तो उस टाइम पर मैं Root की एनाटॉमी भी डिस्कस कर लूंगी, सो that आपको रिवीजन में पढ़ने में थोड़ा ईजी हो जाए, ठीक है। बच्चों एक काम और करोगे, आप अपने साथ एनसीईआरटी का डायग्राम खोल करके बैठोगे, ठीक है, सो that जहां जहां से मैं लिखती चल रही हूँ, बोलती चल रही हूँ, आप वहां से मैच करते चलो। इनके पास बहुत बड़ा लार्ज वैक्यूल प्रेजेंट होता है, तो आपको वहां पर दिखाई दे रहा होगा। सबसे पहली बात एनसीईआरटी ने लिखा भी हुआ है कि epidermis of root is known as epiblema.
Hello students, welcome back to the Raftaar series with your Yashika ma'am. और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं lecture number 3 of chapter anatomy of flowering plants. जैसा हमें पता है बच्चों, एनाटॉमी का मतलब क्या है, हम Root Stem Leaf को जब कट करते हैं जो हमें अंदर चीजें दिखाई देती है, that is said to be internal structure, और उन्हीं की स्टडी को हम कहते हैं एनाटॉमी, है ना। तो अब हमने सेल्स के बारे में पढ़ लिया है, तो ऑब्वियसली हमें जब हम Root Stem Leaf कट करेंगे तो हमें एक सेल तो मिलेगा नहीं, हमें ग्रुप ऑफ सेल मिलेगा, और उस ग्रुप ऑफ सेल को हम बोलते हैं टिश्यू। और एक टिश्यू नहीं होते बच्चों, बहुत सारे टिश्यू प्रेजेंट होते हैं। एपिडर्मल टिश्यू प्रेजेंट है, कॉर्टेक्स वाला मतलब ग्राउंड टिश्यू प्रेजेंट है, Vascular Tissue प्रेजेंट है, और बहुत सारे ग्रुप ऑफ टिश्यू हो बच्चों, तो उसको क्या बोलते हैं, Tissue System. तो आज के इस lecture में we gonna talk about how many different types of tissue system exist inside plants, ठीक है। तो आओ स्टार्ट करते हैं बच्चों। Tissue system. Tissue system में बच्चों हम तीन टाइप ऑफ Tissue System पढ़ेंगे जो हमारे प्लांट्स के अंदर दिखाई देता है। कौन-कौन से हैं? जो सबसे बाहर की तरफ टिश्यू प्रेजेंट होता है बच्चों, जिसमें एपिडर्मिस वगैरह आता है, उसको हम क्या बोलते हैं, epidermal, epidermal tissue system, that is known as epidermal tissue system, सबसे बाहर की तरफ, ठीक है। सेकेंड, इससे नीचे जो आता है बच्चों उसको बोलते हैं हम ground tissue system. क्या बोलते हैं? Ground tissue system. अभी हम सब, सारा इमेज भी देखेंगे, टेंशन ना लेना। That is said to be ground tissue system. और आपको पता है जाइलम और फ्लोएम जिस सिस्टम में आते हैं उसको क्या बोलते हैं बच्चों, उसको बोलते हैं हम Vascular System, ठीक है। हम Epidermal Tissue System में किसकी किसकी बात करेंगे? We gonna talk about epidermis, ठीक है। एपिडर्मिस Root में, Stem में, Leaf में कैसा एपिडर्मिस होता है, क्योंकि Tissue System हमें सबका पढ़ना है, सारे के सारे Tissue System हमें Root Stem Leaf सब में पढ़ने हैं, ठीक है। तो हम एपिडर्मिस की बात करेंगे, उसमें हम बात करेंगे एपिडर्मल अपेंडेजेस की, एपिडर्मल अपेंडेजेस की। अपेंडेजेस का मतलब क्या होता है बच्चों? आउटग्रोथ। अपेंडेजेस का मतलब आउटग्रोथ, जो आउटग्रोथ एपिडर्मिस से निकले that is said to be epidermal appendages. तो इसमें हम दो चीज की बात करेंगे, एक निकलता है Root hairs Root के एपिडर्मिस से, और एक निकलता है Stem hairs Stem की एपिडर्मिस से, जिसको हम ट्राइकोम्स भी बोलते हैं। तो इनकी बात करेंगे इस Tissue System में। और किसकी बात करेंगे बच्चों, आपको पता है जो Leaf की एपिडर्मिस होती है, अभी दिखाऊंगी भी, there is a presence of stomata. किस पर्पस के लिए? गैशियस का एक्सचेंज कराने के लिए हमने फोटोसिंथेसिस चैप्टर पढ़ा हुआ है। और किसके लिए? ट्रांसपिरेशन कराने के लिए, है ना। तो हम बात करेंगे एपिडर्मल स्ट्रक्चर्स की, वो स्ट्रक्चर्स जो एपिडर्मिस पे प्रेजेंट होते हैं। और वो कौन से स्ट्रक्चर्स की हम बात कर रहे हैं particularly, we are talking about stomata. But stomata कहां पर प्रेजेंट होता है बच्चों? Leaf पर। तो Leaf की एपिडर्मिस जब हम डिस्कस करेंगे पर्टिकुलरली, तब हम स्टोमेटा के भी बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो हमने Epidermal Tissue System में बच्चों ये सारी चीजें पढ़नी है। Ground Tissue System में क्या-क्या पढ़ना है? सो Ground Tissue System ना इटसेल्फ डिवाइडेड होता है, एक सेकेंड, Ground Tissue System का फिर से डिवीजन आप देखोगे अभी, एक सेकेंड, तीन हिस्सों में, कॉर्टेक्स, पेरिसाइकिल एंड पिथ। लिखते हैं बच्चों, कॉर्टेक्स, पेरिसाइकिल। डायरेक्ट क्वेश्चन आता है बच्चों कि Ground Tissue System में क्या-क्या चीजें आती हैं। Cortex, pericycle and pith. Cortex फिर डिवाइडेड होता है तीन लेयर में। जो लेयर एपिडर्मिस के जस्ट नीचे प्रेजेंट होती है उसको हम हाइपोडर्मिस बोलते हैं। हाइपो का मतलब नीचे। हाइपोडर्मिस के बाद जो लेयर जनरली दिखाई देती है that is said to be general cortex, और जनरल कॉर्टेक्स के नीचे जो लेयर आपको दिखाई देगी उसको हम बोलेंगे एंडोडर्मिस। दैट मींस कॉर्टेक्स की सबसे इनरमोस्ट लेयर कौन है? कॉर्टेक्स की सबसे इनरमोस्ट लेयर कौन है बच्चों? एंडोडर्मिस। ये भी क्वेश्चन आता है, इनरमोस्ट लेयर ऑफ कॉर्टेक्स। तो इन सारी चीजों का हम डिस्कशन करेंगे जब हम Root, Stem, Leaf का Ground Tissue System डिस्कस करेंगे, पेरिसाइकिल के बारे में पढ़ेंगे, पिथ के बारे में पढ़ेंगे। Vascular Tissue System में we gonna talk about xylem and phloem. तो हम तो जाइलम एंड फ्लोएम के बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, हम इसमें जाइलम और फ्लोएम के बारे में नहीं पढ़ेंगे बच्चों, हम इसमें जाइलम और फ्लोएम की अरेंजमेंट पढ़ेंगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्लांट्स में, ठीक है। डाइकॉट्स और मोनोकॉट्स में किस तरीके के वो अरेंजमेंट शो करते हैं, या कह सकते हो किस तरीके का उनका Vascular Tissue System होता है। तो पर्टिकुलरली अगर हम ब्रीफ में बात करें तो हमें इन तीनों Tissue System के बारे में पढ़ना है। अब मैं आपको एक छोटा सा डायग्राम दिखाती हूँ सो that आपको मोटा मोटा आइडिया तो लग जाए कि आप पढ़ने क्या वाले हो, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको Stem दिखाती हूँ, ठीक है।
फॉर एग्जाम्पल Root कह लो या Stem कह लो, फॉर एग्जाम्पल ये देखो, ये हमारा मोनोकॉट Root है, ये हमारा डाइकॉट Root है, ठीक है। तो आप देखो लेबल, लेबलिंग कर रखा है, ये देखो क्या है, सबसे पहला ये ग्रीन वाला जिसको एपीब्लेमा लिखा हुआ है, ये एपिडर्मिस होता है। तो हम ये एपीब्लेमा एपिडर्मिस जिसमें आता है उसको Epidermal Tissue System बोलते हैं। कॉर्टेक्स, एंडोडर्मिस, पिथ वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा किसमें आ रहा है, ये वाला हिस्सा हमारा कॉर्टेक्स मतलब ground tissue system में आ रहा है। और अंदर जो जाइलम और फ्लोएम है, ये वाला हिस्सा हम किसमें पढ़ेंगे, Vascular Tissue System के अंदर पढ़ेंगे। किसके अंदर पढ़ेंगे, Vascular Tissue System के अंदर पढ़ेंगे, ठीक है। अब ना एक और, जब हम एनसीईआरटी पढ़ते हैं ना, तो एनसीईआरटी क्या करती है, पहले Tissue System में कुछ चीजें बताती है, फिर एनाटॉमी को जब डिस्कस करती है तो कुछ चीजें बताती है। व्हाट आई डू, मैं जब आपको Tissue System एक्सप्लेन करती हूँ ना, उसी के साथ साथ सबकी एनाटॉमी भी डिस्कस कर लेती हूँ। अगर मैं Tissue System डिस्कस कर रही हूँ, for example if I am discussing epidermal tissue system of root, तो उस टाइम पर मैं Root की एनाटॉमी भी डिस्कस कर लूंगी, सो दैट आपको रिवीजन में पढ़ने में थोड़ा ईजी हो जाए, ठीक है। आओ स्टार्ट करते हैं बच्चों। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे वो वाला Tissue System जो सबसे बाहर की तरफ होता है। और अभी आपने देखा ना सबसे बाहर की तरफ कौन है, Epidermal Tissue System, है ना। तो इसमें हमने कहा था ना हम किसके बारे में डिस्कस करेंगे, हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे एपिडर्मिस। तो अभी जो हमने डायग्राम देखा था बच्चों वो Root का था, है ना, और हमने देखा था सबसे बाहर की तरफ जो लेयर थी वो कौन थी, एपिडर्मिस ही थी। तो हम क्या लिखेंगे, आउटर मोस्ट लेयर। बच्चों एक काम और करोगे आप, अपने साथ एनसीईआरटी का डायग्राम खोल करके बैठोगे, ठीक है, सो that जहां जहां से मैं लिखती चल रही हूँ, बोलती चल रही हूँ, आप वहां से मैच करते चलो, ठीक है। सो आप देखो एपिडर्मिस, चाहे Root का देखो, Stem का देखो, आपको सबसे बाहर वाली लेयर दिखाई दे रही है, ठीक है, आउटर मोस्ट लेयर होती है। और आउटर मोस्ट लेयर है तो जैसे हमारी स्किन आउटर मोस्ट होती है तो उसका काम क्या होता है, प्रोटेक्शन का, तो इसका एक प्रोटेक्टिव नेचर भी है, ठीक है। और कैसी सेल्स होती है बच्चों, they are parenchymatous cells. अभी दिखाया भी था ना diagram, they are parenchymatous cells with no intercellular spaces, with no intercellular spaces. हमने पढ़ा था ना कि जो हमारे पेरेन्काइमेटस सेल्स होते हैं वो बिना स्पेस वाले भी हो सकते हैं। तो जो एपिडर्मिस होता है ना, चाहे Root का हो, चाहे Stem का हो, चाहे Leaf का हो, ये देखो दिस, दिस इज एपिडर्मिस, और आप एक भी स्पेस देख पा रहे हो दोनों सेल के बीच में, इंटरसेलुलर स्पेस नहीं देख पा रहे, ठीक है। तो ये एपिडर्मिस का फीचर है। किसके बने हुए, पेरेन्काइमेटस सेल्स। इनके पास बहुत बड़ा लार्ज वैक्यूल प्रेजेंट होता है, ठीक है। There is a presence of large central vacuole, लार्ज सेंट्रल वैक्यूल। और अगर वैक्यूल बड़ा सा और बीच में आ जाता है बच्चों तो साइटोप्लाज्म साइड में हो जाता है। ऐसे साइटोप्लाज्म को हम क्या बोलते हैं? पेरीफेरल साइटोप्लाज्म, पेरीफेरल साइटोप्लाज्म, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद और क्या है, आप देखो कितना लेयर है, उठा करके एनसीईआरटी देखो, रूट का देख लो एपिडर्मिस, चाहे डाइकॉट मोनोकॉट, Stem का देख लो, Leaf का देखो, आपको एक ही लेयर दिखाई दे रही, एक से ज्यादा नहीं दिखाई दे रही। तो जनरली क्या हम बोलते हैं कि एपिडर्मिस कैसी होती है? एपिडर्मिस यूजुअली बच्चों, usually, although there are certain exceptions, but usually question पूछा जाता है तो क्या मार्क करोगे? It is usually single layered, ठीक है, जैसा हमारे एनसीईआरटी भी सिखाती है। क्लियर है बच्चों? अच्छा, इनके पास there is no chloroplast in the epidermis except, except in the epidermis of leaves, except in the epidermis of leaf. देखो किसी के भी एपिडर्मिस में आपको क्लोरोप्लास्ट नहीं दिखाई देगा, बट Leaf की एपिडर्मिस में क्लोरोप्लास्ट होता है। उसका रीजन जब आप Leaf का पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा, या और या ये कह सकते हो मैम ने तुमसे क्वेश्चन पूछा, सोचो, और इसका जवाब मिलेगा जब आप हम Leaf के एनाटॉमी डिस्कस करेंगे, ठीक है बच्चों। ओके, सो ये हो गया हमारा एक जनरल कैरेक्टरिस्टिक अबाउट एपिडर्मिस। अब हम एक एक करके एपिडर्मिस के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे एपिडर्मिस ऑफ रूट, ठीक है। अब हम डिस्कस करने वाले हैं एपिडर्मिस ऑफ रूट। एनसीईआरटी का आई गेस 91 पेज नंबर है if I am not wrong, या उसी के आसपास ही है बच्चों, तो वो पेज नंबर खोल करके बैठना है एपिडर्मिस ऑफ रूट का, ठीक है। तो आपको वहां पर दिखाई दे रहा होगा, सबसे पहली बात एनसीईआरटी ने लिखा भी हुआ है कि epidermis of root is known as epiblema, ठीक है। क्या बोलते हैं उसको? एपीब्लेमा। अभी मैंने भी दिखाया था आपको, तो वहां पर लिखा हुआ था ना, that is known as epiblema, sorry single M होता है, ठीक है, चेक कर लेना एक बारी। और क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलते हैं राइजोडर्मिस। क्या बोलते हैं? राइजोडर्मिस। और क्या बोलते हैं? पिलीफेरस लेयर, पिलीफेरस लेयर, ठीक है। ये सारे एपिडर्मिस ऑफ रूट के नाम है। जब एपिडर्मिस ऑफ रूट आप एनसीईआरटी में देख रहे हो बच्चों, ठीक है, ऐसा बना हुआ है, तो आप देखो पेरेन्काइमेटस सेल है विदाउट एनी इंटरसेलुलर स्पेसेस, और इसकी एपिडर्मिस से, इस एपिडर्मिस को बोल क्या बोलते हैं हम? इस एपिडर्मिस को हम एपीब्लेमा बोल सकते हैं, और, और भी बहुत सारे नाम ऊपर लिखे हुए हैं। इसकी एपिडर्मिस से कुछ सेल्स की एक्सटेंशंस होती है, ठीक है। और इस एक्सटेंशंस को हम क्या बोलते हैं? इन एक्सटेंशंस को हम नाम देते हैं Root हेयर्स का। किसका नाम देते हैं बच्चों? Root हेयर्स का, ठीक है। ये Root हेयर एक ही सिंगल सेल की बनी होती है, तो हम Root हेयर को क्या बोलते हैं बच्चों? यूनिसेलुलर। बच्चों डिफरेंस पूछा जाता है इस वाले में और Stem की एक्सटेंशन में, ठीक है। तो आपने याद रखना है कि ये जो एक्सटेंशन होती है Root के एपिडर्मिस की, उसको Root हेयर बोलते हैं, और उसका नेचर कैसा होता है? They are made up of single cell, single cell की इलोंगेशन है, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं? यूनिसेलुलर, ठीक है। और आप देख सकते हो Root की एपिडर्मिस भी कितनी लेयर्ड है, अभी हमने पढ़ा भी तो था कि एपिडर्मिस जनरली कितनी लेयर होती है, single layer, single layered, although there might be certain exception, but आपको जनरल लेके चलना है सिंगल लेयर। और आप देखो बच्चों यहां पर कोई क्यूटिकल प्रेजेंट नहीं है, क्यूटिकल एब्सेंट है। अब देखो आप सोचोगे क्यूटिकल होता क्या है, रुक जाओ, एनसीईआरटी खोलो, ठीक है, अगर इसमें दिखा हुआ होगा तो आई कैन शो यू। ये देखो, ये Stem की इंटरनल स्ट्रक्चर है, ठीक है, ये Stem का इंटरनल स्ट्रक्चर है। और आप देखो आपको एपिडर्मिस के ऊपर एक लाइन दिखाई दे रही है जिसको लेबल कर रखा है क्यूटिकल, मतलब Stem के पास क्यूटिकल होता है, Root की एपिडर्मिस के पास क्यूटिकल नहीं होता। अब तुम सोच रहे होगे ऐसा क्यों, ठीक है, अब सोचना, ध्यान से सुनना, वैसे आपको पता भी होगा क्यूटिकल क्या होता है बच्चों। क्यूटिकल एक वैक्सी कोटिंग होती है, अगर यहां पर आप वैक्स की कोटिंग कर दो, ठीक है, तो होगा क्या, ट्रांसपिरेशन कम हो जाएगी। अब Root तो अंदर धसे हुए हैं ना यार, Root को कौन सा सूरज भगवान से मतलब है, टेम्परेचर कितना भी ज्यादा हो Root को इफेक्ट क्या होगा, कुछ फर्क नहीं पड़ता। तो पानी का लॉस Root से कोई लेना ही देना नहीं है, तो वहां पर क्यूटिकल को रखे क्यों, क्यूटिकल होता क्यों है Leaf के पास या Stem के पास, ट्रांसपिरेशन को बचाने के लिए। Root का कोई लेना ही देना नहीं है ट्रांसपिरेशन से, इसलिए भगवान जी ने उसको क्यूटिकल दे भी नहीं रखा है। तो सीधा सीधा क्या मार्क करोगे, cuticle is absent in the root, anatomy of root, चाहे डाइकॉट हो चाहे मोनोकॉट हो। तो अभी हमने क्या डिस्कस किया है बच्चों, एपिडर्मिस ऑफ Root डिस्कस किया है, ठीक है। अब हम डिस्कस करेंगे एपिडर्मिस ऑफ Stem, यहीं पर सारा क्लियर हो जाएगा आपका। हम जब एपिडर्मिस डिस्कस करेंगे तो Root Stem Leaf सबका डिस्कस करेंगे। अब हम बात करेंगे एपिडर्मिस ऑफ Stem, ठीक है। अब तुम Stem वाला डायग्राम खोल करके बैठ जाओ, साथ ही साथ कंपेयर करते रहना बच्चों, याद करना है आई एग्री, बट समझ लोगे तो बेटर हो जाएगा। तो उसका भी एपिडर्मिस आप देखो, तो उसका जब एपिडर्मिस आप देखोगे तो आपको सिंगल लेयर दिखाई दे रहा है एज यूजुअल, ठीक है, सिंगल लेयर्ड है, बना लो, ठीक है, सिंगल लेयर्ड एपिडर्मिस, क्योंकि हमने पढ़ा ही हुआ है कि सिंगल लेयर्ड होता है, without intercellular space, parenchymatous cell है, ठीक है। अब यहाँ के भी सेल्स में एक्सटेंशंस होती है, ठीक है, दैट मीन्स Stem में भी हेयर की प्रेजेंस होती है, बट इनके में और उनमें डिफरेंस क्या है? तुम बोलोगे मैम वो Root के बाल थे, ये Stem के बाल हैं, ठीक है बाबा, वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है। बट थोड़ा सा और सोचो, वो एक सिंगल सेल का था, बट यहाँ पर मल्टीपल सेल्स का ये बना हुआ है। क्या बना हुआ है? मल्टीपल सेल्स का बना हुआ है। तो इसको हम क्या बोलेंगे? इसको हम बोलेंगे मल्टी सेलुलर। यहां पर कोई ब्रांचिंग नहीं है, ठीक है, यहां पर आपको एक ही दिखाई दे रहा है, तो इट कैन बी अनब्रांच्ड, या फिर बच्चों इसमें ब्रांचिंग हो सकती है, इसमें ब्रांचिंग हो सकती है ट्राइकोम्स में, ठीक है, इसीलिए एनसीईआरटी ने भी लिखा हुआ है इट कैन बी ब्रांच्ड और इट कैन बी अनब्रांच्ड, ठीक है। पहला पॉइंट, इससे क्वेश्चन आता है, या तो ये सॉफ्ट हो सकते हैं या तो ये स्टिफ हो सकते हैं, ठीक है। इनका काम क्या है? ये हेयर की ग्रोथ है, फैल गई है, एक्सपोजर कम है, ठीक है, तो ये किससे बचाते हैं? ये ट्रांसपिरेशन से भी बचाते हैं, थोड़ा बहुत ट्रांसपिरेटरी लॉस से प्रिवेंट कराते हैं ट्रांसपिरेशन, ठीक है। और, और क्या हो सकता है इनका function? They may be secretory in function, they may be secretory in function. तो पहला जो सबसे इंपॉर्टेंट डिफरेंस आपने इसके हेयर में और Root के हेयर में पढ़ा है, दैट इज वो यूनिसेलुलर होता है और ये मल्टी सेलुलर होता है, ठीक है, ओके। और हमने वहां पर पढ़-, देखा था बच्चों कि वहां पर क्यूटिकल नहीं था, बट यहां पर इनके पास एक वैक्सी कोटिंग प्रेजेंट होती है। उस वैक्सी कोटिंग को क्या बोलते हैं? क्यूटिकल। क्यूटिकल जिस मटेरियल का बना है उसका नाम होता है क्यूटिन। क्यूटिकल क्या करता है? क्यूटिकल एक वैक्सी कोटिंग होती है, और वैक्सी कोटिंग क्या करेगा? इट प्रिवेंट ट्रांसपिरेशन, क्योंकि आपको पता है, देखो ट्रांसपिरेशन होना इज गुड, ये होना इज गुड क्यों है ये तो आप ट्रांसपोर्ट वाले चैप्टर में समझ लोगे, but excess of everything is bad. Excess of पानी हो, निकल जाए, एक्सेस ऑफ ट्रांसपिरेशन हो जाए तो प्लांट के लिए अच्छा नहीं होता है ना, इसीलिए थोड़ा बहुत बचाना भी पड़ता है, तो बचाव के लिए हमें क्यूटिकल लगाना पड़ता है।
क्यूटिकल लगाना पड़ता है क्योंकि प्रिवेंट करता है ट्रांसपिरेशन। अब आप कमा रहे हो, आप कहोगे कि कमा किस लिए रहे हैं, ठीक है, ठीक है, सेविंग कर लें, सेविंग कर लें। बच्चा सेविंग करोगे काम आएगा, बट जो जरूरतमंद की चीजें हैं वो तो खरीदना पड़ेगा ना, उसमें कंजूसी करोगे तो जियोगे कैसे, है ना। तो saving is important but excess of saving, ठीक है, एक्सेस मतलब तुम जरूरत की चीजें पर, तुम्हें पता है घर में प्याज सब्जी सब खत्म है, तुम खरीद नहीं रहे हो, पैसे खर्च हो जाएंगे, हम मर जाएंगे यार। सिमिलरली ट्रांसपिरेशन चाहिए बट एक्सेस नहीं चाहिए, इसलिए क्यूटिकल की जरूरत पड़ती है, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद हमने Stem का एपिडर्मिस भी बच्चों डिस्कस कर लिया है। अब हम किसका एपिडर्मिस डिस्कस करेंगे? अब हम डिस्कस करेंगे एपिडर्मिस ऑफ Leaf, ठीक है। तो क्यूटिकल के बारे में बता दिया है कि क्यूटिकल प्रेजेंट होता है, लिख लेना बच्चों। उसके बाद नेक्स्ट Leaf का भी डिस्कस कर लेते हैं, देखते हैं इनके और इसके Leaf में बाकी के में क्या फर्क है, ठीक है। एपिडर्मिस ऑफ Leaf, पहली बात पत्ती सबने देखी है। पत्ती जब आप देखते हो तो आपने देखा होगा दो सरफेस दिखाई देता है, एक ये वाला एक ये वाला, है ना। That means इसका नीचे भी एपिडर्मिस है, इसका ऊपर भी एपिडर्मिस है, ठीक है। That means अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि किसकी एनाटॉमी में आपको दो एपिडर्मिस दिखाई देता है, दो मतलब ऊपर नीचे, तो वो किसकी होती है? वो Leaf की होती है, ठीक है। तो आप लिखोगे एपिडर्मिस Leaf में दो तरीके की है, और वो दो तरीका किस पे डिपेंडेंट है कि वो ऊपर प्रेजेंट है या नीचे प्रेजेंट है। तो हम ऐसे लिखेंगे यार, हम ऐसे लिखेंगे two types of epidermis, two types of epidermis on the basis of location, on the basis of location. एक कौन सी है जो ऊपर प्रेजेंट होती है, ऊपर वाले को हम क्या बोलते हैं? अडैक्सियल एपिडर्मिस, ठीक है, एडैक्सियल एपिडर्मिस। आप Leaf की एनाटॉमी खोल लो, दिख जाएगा। और एक कौन सी होती है बच्चों? अबैक्सियल एपिडर्मिस। अब इसमें बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, अडैक्सियल एंड अबैक्सियल। तो एक याद कर लो यार, मैं तो हमेशा कहती हूँ ऐसे कंफ्यूजिंग वर्ड हो, एक याद करो, ठीक है, ठीक है। एंडार के एग्जाम में भी मैम ने कहा था एक याद करो। तो एडैक्सियल क्या होती है बच्चों? अडैक्सियल कंपेयर करेंगे दोनों एपिडर्मिस को, ठीक है। अडैक्सियल कैसी होती है? जो ऊपर की तरफ प्रेजेंट होती, अपर एपिडर्मिस, अपर एपिडर्मिस।
अबैक्सियल कैसी होती है बच्चों? It is lower epidermis, it is lower epidermis. अब ध्यान से सुनो, तुम्हें अगर एनाटॉमी दिखाऊं मेरे बच्चों, एक सेकेंड, ये देखो, ये देखो, ये एक डाइकॉट की पत्ती है, ठीक है। डाइकॉट की पत्ती को लिया, ट्रांसवर्सली कट किया। जब हम ट्रांसवर्स मतलब हम जब कटिंग करते थे अपने ग्रेजुएशन में, Stem और Root को कट करके उसको देखना बहुत इजी था, क्योंकि वो तो ऑलरेडी बहुत मोटे होते हैं ना। तुम्हें दे दिया जाए Stem, ठीक है, दे दिया जाए Stem, Stem को कट कर लो। Leaf को कट करना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि ऑलरेडी वो इतनी पतली है, लेकिन उतने ऐसे तुमको लग रहा है कि उसको, वो तो इतनी पतली होती है लीव्स, उसको ऐसी माइक्रोस्कोप के अंदर देख लो, नहीं बच्चों नहीं दिखेगा तुम्हें, कुछ भी नहीं दिखेगा। उसका भी एक पतला सा थिन सेक्शन कट करके तो बहुत ही डिफिकल्ट टास्क होता था, ठीक है। तो जब तुम Leaf का कट करके देखोगे माइक्रोस्कोप के अंदर तो तुम्हें एग्जैक्ट डिट्टो यही पिक्चर्स दिखाई देते हैं, ठीक है। हमें डायग्राम की हेल्प लेनी पड़ रही है बच्चों, because it is anatomy, we can not do ऐसी ही हवा में, है ना। तो आप देख सकते हो, you can see two type of epidermis, ऊपर भी आपको दिखाई दे रही है ये पिंक वाली, और नीचे भी आपको ये दिखाई दे रही है पिंक वाली, ठीक है। ऊपर वाली को हम एडैक्सियल बोलते हैं, नीचे वाली को एबैक्सियल बोलते हैं। ये डाइकॉट का है, same goes with monocot. Monocot में भी देखो ये ऊपर वाला एपिडर्मिस है, ठीक है, और ये नीचे वाला एपिडर्मिस है। तो हमेशा Leaf में तुम्हें दो तरीके की एपिडर्मिस होगी, ऊपर और नीचे। अब हम देखेंगे कि इस दोनों तरीके की एपिडर्मिस में फर्क क्या है, ठीक है। जहां पर हम डाइकॉट Leaf भी डिस्कस करेंगे और मोनोकॉट Leaf भी डिस्कस करेंगे। मैं आपको साथ ही साथ रेफरेंस के लिए इमेजेस भी दिखाते चली जाऊंगी, ठीक है। तो आओ सुनो, सबसे पहले अगर हम एपिडर्मिस की बात करें, किसकी? एडैक्सियल एपिडर्मिस की, ठीक है। तो एडैक्सियल एपिडर्मिस की हम बात करेंगे फर्स्ट विथ रिस्पेक्ट टू, हाँ, first with respect to dicot leaf. अगर मैं डाइकॉट Leaf के बारे में देखूं, ठीक है, डाइकॉट Leaf बच्चों जैसे पीपल हो गया, जैसे नीम हो गया, तो आपने देखा होगा वो ऐसे रहते हैं, जाओ देख लो बाहर, ठीक है। उनकी प्लेसमेंट प्लांट में कैसी होती है? ऐसे होती है, हैं? ऊपर वाला ऐसे होता है, नीचे वाला ऐसे होता है। और आपको पता है सूरज भगवान जब लाइट देंगे तो नीचे घुस घुस के थोड़ी आएगी लाइट, लाइट तो सीधा इस पे पड़ रही है, मतलब लाइट ज्यादा किधर पड़ रही है? लाइट ज्यादा ऊपर की तरफ पड़ रही है। लाइट ऊपर की तरफ ज्यादा पड़ेगी मतलब पानी ज्यादा निकलेगा, हमें चाहिए नहीं इतना ज्यादा पानी निकले, है ना। और पानी को कौन बचाता है? पानी के निकलने को क्यूटिकल बचाता है। तो क्योंकि इधर के तरफ लाइट ज्यादा पड़ रही है तो ऐसा ना हो कि ट्रांसपीरेशन ज्यादा हो जाए, इनके अपर एपिडर्मिस के तरफ थिक क्यूटिकल प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो अगर मैं डाइकॉट Leaf की बात करूं, in dicot leaf adaxial epidermis has, adaxial epidermis has thick cuticle. Reason भी बता दिया है क्योंकि उनकी अरेंजमेंट प्लांट में इस तरीके से होती है, दे हैव थिक क्यूटिकल, ठीक है। और डाइकॉट Leaf का अबैक्सियल कैसा होगा तब? अब यहां तो लाइट पड़ नहीं रही यार, है ना, तो ऑब्वियसली ट्रांसपिरेशन इधर से ज्यादा नहीं हो रहा, तो ऑब्वियसली इतना मोटा क्यूटिकल रख के क्या फायदा, है ना। तो डाइकॉट Leaf में ही अबैक्सियल एपिडर्मिस कैसे होती है? Abaxial epidermis has have thin cuticle, thin cuticle. तो आपको ये याद होना चाहिए बच्चों कि डाइकॉट Leaf में किधर की तरफ थिक क्यूटिकल होता है, एडैक्सियल, किधर की तरफ थिन होता है, अबैक्सियल, ठीक है। अब मैं मोनोकॉट की अगर बात करूं, मोनोकॉट को कंपेयर करूं विद रिस्पेक्ट टू क्यूटिकल, तो सुनना अब मोनोकॉट Leaf, घास देख लो, ठीक है, घास की सारी लीव्स एक दूसरे से पैरेलली अरेंज होती हैं, ठीक है। मोनोकॉट में लीव्स को अगर देखोगे तो उनकी पैरेलल अरेंजमेंट होती है, मतलब पैरेलल मतलब ऐसे सीधी है, मतलब पैरेलल ही है सारी की सारी। तो देखो इधर से भी लाइट पड़ सकती है, इधर से भी लाइट पड़ सकती है, दोनों तरफ से लाइट पड़ रही है। तो दोनों तरफ को अपने आप को किससे बचाना है? ट्रांसपिरेशन से बचाना है। गेटिंग माय पॉइंट? तो दोनों तरफ क्या होगा, चाहे एडैक्सियल हो चाहे अबैक्सियल, मोटी मोटी परत होगी क्यूटिकल की, ठीक है। तो मोनोकॉट Leaf में लिखो adaxial epidermis has thick cuticle, has thick cuticle. यहां पर क्या लिखोगे, इस वाली साइड को भी बचाना है, abaxial side has, abaxial epidermis has thick cuticle, thick cuticle. That means हमने क्यूटिकल के रिस्पेक्ट में दोनों एपिडर्मिस को डिस्कस कर लिया है कि किधर की तरफ मोटी होगी, किधर की तरफ पतली होगी डाइकॉट और मोनोकॉट में। अब हम स्टोमेटा के रिस्पेक्ट में डिस्कस करेंगे, ठीक है। किसके रिस्पेक्ट में डिस्कस करेंगे? स्टोमेटा के रिस्पेक्ट में डिस्कस करेंगे। चलो देखते हैं कि स्टोमेटा में फर्क कैसे होगा, ठीक है। स्टोमेटा में फर्क कैसे होगा, फिर से डाइकॉट Leaf लेते हैं, पहले डाइकॉट Leaf में देखते हैं। डाइकॉट Leaf में, डाइकॉट Leaf ऐसे होती है बच्चों, रटना नहीं है, समझना है। डाइकॉट Leaf ऐसे होती है, है ना। लाइट यहां ज्यादा पड़ रही है, गर्मी यहां पर ज्यादा है, ट्रांसपिरेशन का लॉस इधर होने का ज्यादा चांसेस है, तो स्टोमेटा इधर होगा। सोचो, एक, एक सेकेंड लो, दो सेकेंड लो, सोचो क्या स्टोमेटा ऊपर रखना फायदेमंद है? नहीं, क्योंकि अगर स्टोमेटा ऊपर होगा तो ट्रांसपिरेशन का लॉस बहुत ज्यादा होगा, इसीलिए डाइकॉट Leaf में ऊपर की तरफ स्टोमेटा नहीं होता है। आप देख सकते हो डायग्राम देखो अपनी एनसीईआरटी का, मैम भी आपको दिखा रही हैं। ये देखो, ये डाइकॉट का है, तो ये डाइकॉट के ऊपर वाला हिस्सा है। अपर एपिडर्मिस में आप देखो कोई स्टोमेटा दिखाई दे रहा है? नहीं दिखाई दे रहा। क्यों? क्योंकि इधर लाइट बहुत ज्यादा पड़ रही है, ये ऐसे है ना, तो इधर लाइट बहुत ऊपर की तरफ लाइट बहुत ज्यादा पड़ रही है, स्टोमेटा होगा तो पानी बहुत ज्यादा निकल जाएगा, तो भगवान जी इसको ऊपर की तरफ स्टोमेटा देते ही नहीं है। लेकिन स्टोमेटा तो जरूरी है ना, CO2 कैसे लेगा, गैस को एक्सचेंज कैसे करेगा, तो भगवान जी ने इसको स्टोमेटा कहाँ दिया हुआ है? नीचे की तरफ, क्योंकि नीचे इतनी लाइट पड़ नहीं रही है तो इतना वाटर का लॉस नहीं होगा। ठीक है, तो ये चीज लिखते हैं यार, क्या लिखेंगे हम? हम ये लिखेंगे कि डाइकॉट Leaf में अडैक्सियल एपिडर्मिस के पास, अडैक्सियल एपिडर्मिस के तरफ has no stomata, has no stomata या निग्लेजिबल स्टोमेटा। बट स्टोमेटा तो चाहिए, तो वो सारा का सारा स्टोमेटा कहां पर होता है? डाइकॉट Leaf में। डाइकॉट Leaf में abaxial epidermis has, abaxial epidermis has large number of stomata, क्योंकि ऊपर की तरफ तो था नहीं, तो सारा का सारा स्टोमेटा किधर है कंपैरेटिवली? नीचे की तरफ। ठीक है, तो हमने स्टोमेटा डिस्कस कर लिया डाइकॉट में कैसा होता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि भैया मोनोकॉट में कैसा होता है। अब मोनोकॉट में ना, मोनोकॉट को तो फर्क ही क्या पड़ेगा, क्योंकि लाइट तो दोनों तरफ ही पड़ रही है, चाहे इधर स्टोमेटा हो चाहे इधर स्टोमेटा हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो जितना नंबर ऑफ, मान लो इधर 50 है तो इधर भी 50 होगा, इक्वल नंबर ऑफ स्टोमेटा दोनों तरफ होता है। ठीक है, तो मोनोकॉट Leaf में हम क्या लिखेंगे? ठीक है, हम लिखेंगे एडैक्सियल एपिडर्मिस, अडैक्सियल एपिडर्मिस ऐसे लिख लो, एंड अ बैक, कॉमन पॉइंट लिख रही हूं, and abaxial epidermis has equal number of stomata, has equal number of stomata. ठीक है, तो हमने बच्चों डिस्कस कर लिया है, दोनों तरीके की एपिडर्मिस डिस्कस कर ली है और दोनों तरीकों के Leaf में डिस्कस कर ली है कि दोनों एपिडर्मिस में किस प्रकार का क्यूटिकल होगा और किस प्रकार का स्टोमेटा होगा। एक और चीज, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है विथ रिस्पेक्ट टू मोनोकॉट, बहुत इंपॉर्टेंट नोट पॉइंट लिखवा रही हूं ऐसे करके, that in case of monocot, in monocots जो ऊपर वाली एपिडर्मिस होती है adaxial epidermis, they get modified, they get modified into large colorless empty cells, large colourless empty cells known as bulliform cells. ठीक है, तो डायरेक्ट क्वेश्चन आता है बच्चों कि बुलीफॉर्म सेल्स किस Leaf में मिलते हैं, तो बुलीफॉर्म सेल्स सिर्फ और सिर्फ किस Leaf में मिलते हैं बच्चों? मोनोकॉट में मिलते हैं, डाइकॉट में नहीं मिलेंगे। और वो भी किस एपिडर्मिस की तरफ मिलते हैं? अडैक्सियल में, अबैक्सियल में नहीं मिलते। ठीक है, अब बुलीफॉर्म सेल्स का काम क्या है बच्चों? पहली बात तो बुलीफॉर्म सेल्स हमेशा ग्रुप में दिखाई देगी, दे अकर इन ग्रुप। ठीक है, फायदा क्या होता है इनका? ये जो बुलीफॉर्म सेल्स हैं they curl inward during, during water stress condition. जैसे फॉर एग्जाम्पल, एक सेकेंड बच्चों, एक सेकेंड टाइम देना। फॉर एग्जाम्पल ये Leaf है, Leaf को पानी की कमी हो रही है, ठीक है, पानी की कमी हो रही है, तो अगर इनका सरफेस एरिया ज्यादा होगा तो पानी का लॉस और ज्यादा होगा, तो बुलीफॉर्म सेल्स उनको क्या करते हैं, फोल्ड करा देते हैं। और फोल्ड कराने से पत्ती फोल्ड हो गई, सरफेस एरिया रिड्यूस हो गया, सरफेस एरिया रिड्यूस हो गया तो पानी का लॉस भी कम हो जाएगा। ये सारा कौन करता है? बुलीफॉर्म सेल्स करता है। अब देखो भैया मोनोकॉट तो ज्यादा एडवांस है ना, तो कुछ एडवांस फीचर भी होगा इनके पास डाइकॉट से, तो एक एडवांस फीचर यही है। ऐसा कोई adaptation such bulliform cells, such bulliform cells are not present in dicot leaf. तो डायरेक्ट क्वेश्चन आता है बच्चों, याद रखना, ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज है कि बुलीफॉर्म सेल्स कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। अब मैं आपको दिखा भी देती हूँ बुलीफॉर्म सेल्स, बिकॉज एनसीईआरटी नहीं दिखाती है आपको, ठीक है। ये जो डायग्राम है मोनोकॉट की एनाटॉमी, आप देखो ये अपर एपिडर्मिस, सॉरी ये अपर एपिडर्मिस है, ये लोअर एपिडर्मिस है। अपर एपिडर्मिस में ये वाले जो सेल्स हैं वो कुछ ज्यादा बड़े नहीं हैं, they are what, they are bulliform cells, they are actually bulliform cells है क्या, मॉडिफाइड एपिडर्मल सेल। और किस पर्पस के लिए मॉडिफाई हुए हैं? वाटर स्ट्रेस कंडीशन में ये फोल्ड हो जाते हैं और प्लांट को उस कंडीशन में सर्वाइव हेल्प करते हैं कि वो सर्वाइव कर सके, ठीक है, अपने आप को इन्वर्ट फोल्ड करके, सो दैट पूरी की पूरी Leaf फोल्ड हो जाती है, ठीक है। तो बच्चों हमने सारे के सारे Root Stem Leaf का एपिडर्मिस डिस्कस कर लिया है। अब Leaf के एपिडर्मिस के साथ एक और चीज जुड़ी हुई है कि Leaf के एपिडर्मिस में क्या प्रेजेंट होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं Leaf ड्रॉ करूं एक, for example this is a leaf, irrespective ये डाइकॉट है या मोनोकॉट है, ठीक है, ये डाइकॉट है या मोनोकॉट है, इस Leaf ये क्या है, इसका बाहरी हिस्सा है ना, ये क्या है, एपिडर्मिस है। और इसके एपिडर्मिस में क्या मिलेगा बच्चों, इसके एपिडर्मिस में मिलेगा हमें स्टोमेटा, ठीक है, क्या मिलेगा, स्टोमेटा। स्टोमेटा, स्टोमेटा क्या होता है, वो स्ट्रक्चर जो एपिडर्मिस में मिलता है, इसलिए इसको हम एपिडर्मल स्ट्रक्चर बोलते हैं। तो इसके बारे में अब हम थोड़ा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट टॉपिक जो होगा दैट वुड बी स्टोमेटा, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं बच्चों स्टोमेटा पढ़ना, ठीक है, स्टार्ट करते हैं।
तो स्टोमेटा है क्या? Stomata are minute structures, minute structures present on, सिर्फ और सिर्फ कहां? Epidermis of leaf, epidermis of leaf. अब जिस प्रकार का Leaf होगा, डाइकॉट होगा तो डाइकॉट में अलग शेप होता है, मोनोकॉट में अलग शेप होता है। तो आओ चलो डिस्कस करते हैं विद रिस्पेक्ट टू शेप, ठीक है। शेप से क्वेश्चन आता है बच्चों। यहां पर बनाएंगे डाइकॉट का स्टोमेटा, यहां पर बनाएंगे मोनोकॉट का स्टोमेटा, ठीक है। कंपेयर करेंगे तभी समझ में आएगा, ठीक है। आओ, तो डाइकॉट का जो स्टोमेटा होता है ना बच्चों, उसका जो गार्ड सेल होता है, उसका गार्ड सेल किडनी शेप होता है, या ऐसा राजमा भी होता है ना, इसको हम क्या बोलते हैं, बीन शेप, ठीक है। इसके अराउंड, ठीक है, इसके अराउंड एपिडर्मल की कुछ कुछ सेल्स मॉडिफाई हो जाती हैं और उन मॉडिफाइड एपिडर्मल सेल्स को हम क्या बोलते हैं, सब्सिडरी सेल्स। सब्सिडरी सेल्स का काम क्या होता है, इसको सराउंड करना और इसको प्रोटेक्ट करना। और ये जो बीच में छेद है बच्चों, इसको बोलते हैं स्टोमेटल पोर, ठीक है। और ये क्यों होता है, पानी के आने जाने के लिए, क्योंकि पानी का लॉस इसी से होगा और गैसियस एक्सचेंज भी इसी से होगा, ठीक है। अभी ये खुला हुआ है, वो सब हम ट्रांसपोर्ट में डिस्कस करेंगे। अगर मैं मोनोकॉट की बात करूं तो मोनोकॉट का जो गार्ड सेल होता है ना, जिम वगैरह जाते होगे तो डंबल उठाते होगे, इसको क्या बोलते हैं, डंबल शेप, ठीक है। तो यहाँ का गार्ड सेल का शेप कैसा है बच्चों, शेप कैसा है, इट इज डम्बल शेप, ठीक है। यहाँ पर भी जो मॉडिफाइड एपिडर्मल सेल होंगी वो किस फॉर्म में होंगी, सब्सिडरी सेल के फॉर्म में होंगी चारों तरफ। यहाँ पे भी बीच में पोर दिखाई दे रहा है, इसको क्या बोलते हैं, स्टोमेटल पोर, ठीक है। आओ, आओ चलो लेबलिंग करते हैं, ठीक है। ये क्या है बच्चों, ये है guard cell, this is guard cell. ये क्या है, सब्सिडियरी सेल, सब्सिडियरी सेल, ठीक है। ये क्या है, स्टोमेटल पोर, स्टोमेटल पोर, या इसको स्टोमा भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों, स्टोमा भी बोलते हैं। और गार्ड सेल में there is a presence of, there is a presence of chloroplast. What is this? This is chloroplast. तभी तो हमने बोला था कि एपिडर्मिस का फीचर नहीं होता क्लोरोप्लास्ट रखना, बट अगर वो किसका एपिडर्मिस हुआ, अगर वो Leaf का एपिडर्मिस हुआ तो Leaf के एपिडर्मिस में क्या मिलता है बच्चों, जैसे फॉर एग्जाम्पल ये है Leaf, है ना, Leaf के एपिडर्मिस में क्या मिल रहा है? स्टोमेटा मिल रहा है, और स्टोमेटा मिलेगा तो स्टोमेटा के पास क्या होता है? क्लोरोप्लास्ट होता है। इसलिए बोला था कि इनके पास एपिडर्मिस के पास क्लोरोप्लास्ट नहीं होता, except the epidermis of leaf. आप सबूत देख सकते हो, ठीक है, यहां पर दिखाई देता है। उसके बाद बच्चों यहां पर प्रेजेंट होती हैं, किस पेन से ड्रॉ करें, हाँ, इनके पास प्रेजेंट होती हैं इस प्रकार की सेल्यूलोजिक माइक्रोफाइब्रिल्स। क्या प्रेजेंट होती है? Cellulosic microfibrils. इनका काम क्या होता है बच्चों? इनका काम होता है स्टोमेटा को खोलना जब पानी अंदर जाना है, और स्टोमेटा को पुश करके बंद करना। ये सबका फंक्शन आप पढ़ोगे जब हम ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स चैप्टर पढ़ेंगे, ठीक है। अब यहां पर, यहां पर चलो इनके सबके एक एक थोड़े थोड़े फंक्शन लिख लेते हैं। सब्सिडरी सेल का काम क्या होगा? सब्सिडरी सेल का काम क्या होता है, चलो लिखते हैं बच्चों। सब्सिडरी सेल एसेसरी सेल है, क्योंकि मेन रोल तो गार्ड सेल ही निभाता है, पानी का अंदर लाना, एग्जिट करवाना। They are accessory cell, they are modified epidermal cell, modified epidermal cell for which purpose? For protection, for protection. Guard cell का काम क्या है? गार्ड सेल का काम है खुलना। कब? जब वो टर्जिड हो। टर्जिड का मतलब क्या होता है? जब पानी उनके अंदर जाए। और गार्ड सेल बंद हो जाते हैं कब? जब वो फ्लैसिड हो। फ्लैसिड का मतलब क्या होता है बच्चों? जब पानी उनसे निकल जाए, एग्जिट ऑफ वाटर। अब कब ये फ्लैसिड होते हैं, कब ये टर्जिड होते हैं, इसका भी मैकेनिज्म है बच्चों, बट वो इस चैप्टर से लिंक्ड नहीं है, वो, अ, ट्रांसपोर्ट वाले चैप्टर से लिंक्ड है। जैसे यार किशमिश है ना, किशमिश को पानी में रखते हैं वो फूल जाता है, ठीक है, एंट्री ऑफ वाटर, फूलने को हम बोलते हैं टर्जिडिटी। फिर उसको पानी से निकाल दो, सूख जाता है, ठीक है, एग्जिट ऑफ वाटर हुआ, उसका डिहाइड्रेशन हो गया, तो उस कंडीशन को हम बोलते हैं फ्लैसिड। इसी प्रकार का हमारा गार्ड सेल भी फंक्शन करता है, पानी अंदर जाता है, फूल जाता है, फूलने की वजह से वो खुल जाता है, ये खुला हुआ गार्ड सेल है, फूला हुआ स्टोमेटा है, ठीक है। अगर इसका पानी निकल जाए ये पिचक जाएगा, ये बंद हो जाएगा, उसको हम फ्लैसिड बोलते हैं। वो सब हम पढ़ेंगे उस वाले चैप्टर में, ठीक है। स्टोमेटल पोर का तो आपको काम ही है, ये वही चीज है, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट हमने देख लिया। अच्छा एक और चीज जो शेप के रिस्पेक्ट में क्वेश्चन आता है कि यहाँ का जो गार्ड सेल है इसका शेप कैसा है? Kidney shape guard cell, kidney shaped guard cell. और यहां पर शेप कैसा है बच्चों? Dumbbell shape guard cell.
ठीक है, यही क्वेश्चन आया था बच्चों आई गेस 2018 में, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, ठीक है, कि ग्रासेस में, ग्रासेस में किस प्रकार का गार्ड सेल प्रेजेंट होगा। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए ग्रासेस क्या होते हैं। ग्रासेस मोनोकॉट्स में आते हैं। जब आप मॉर्फोलॉजी पढ़ोगे तो सारे एग्जाम्पल्स भी पढ़ लोगे। और मोनोकॉट्स में क्या होता है बच्चों, dumbbell shape of guard cells होता है। ठीक है बच्चों, तो हमने सारा का सारा स्टोमेटा का स्ट्रक्चर भी पढ़ लिया है। एक और चीज ये भी आपने याद रखना है कि जो ये गार्ड सेल की दो वॉल है, ये बाहर वाली वॉल है, this is the outer wall of guard cell, और ये जो है ये अंदर वाली वॉल है। तो अंदर वाली वॉल ना थोड़ी मोटी होती है, थिक होती है, ठीक है, आउटर वॉल थिन होती है, जबकि बाहर वाली वॉल, सॉरी इनर वॉल क्या होती है, इनर वॉल थिक होती। क्यों बच्चों? क्योंकि यहाँ पर हो रही है पानी की एंट्री, और आपको पता है पानी में कितना ज्यादा प्रेशर होता है, तो वो प्रेशर झेल सके इतना, इसीलिए अंदर की वॉल क्या होती है, थिक होती है as compare to the outer wall of guard cell. ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखनी है आपको। ठीक है, टर्जिड कब होगा, फ्लैसिड कब होगा? जब पानी अंदर जाएगा तो टर्जिड, पानी बाहर आएगा तो फ्लैसिड, ये हमने डिस्कस कर लिया है। अब एक और चीज डिस्कस करेंगे, अगर आपसे पूछा जाए कि स्टोमेटल एपरेटस में क्या-क्या आता है, what all comes under stomatal apparatus, ठीक है, तो स्टोमेटल एपरेटस में क्या-क्या आएगा? स्टोमेटल एपरेटस में आएगा, एक सेकेंड, हाँ, स्टोमेटल एपरेटस में आएगा स्टोमेटल पोर, जिसको हम स्टोमा बोलते हैं, as well as they will include guard cell, ठीक है, as well as they will include accessory cell that is subsidiary cell. ये तीनों चीज मिला करके क्या बनता है बच्चों? ये तीनों चीज मिला करके बनता है स्टोमेटल एपरेटस। ठीक है, यस। और इसका फंक्शन क्या होगा? What is the function of stomata? Stomata का फंक्शन होगा एक्सचेंज ऑफ गैसेस, और दूसरा फंक्शन होता है ट्रांसपिरेशन। ट्रांसपिरेशन कैसे कराते हैं? We will deal this thing in the chapter transportation in plants. तो ये हमने सारा का सारा एपिडर्मिस डिस्कस कर लिया है, रूट Stem Leaf का, ठीक है, along with the structure of stomata. तो अगर आपसे पूछा जाए, अब आप खुद सोच लो कि एपिडर्मिस में हमने क्या-क्या पढ़ा, रूट हेयर्स के बारे में पढ़ा, Stem हेयर्स के बारे में पढ़ा। रूट हेयर्स का फंक्शन क्या होता है? एब्जॉर्प्शन कराना। Stem हेयर्स का फंक्शन क्या है? ट्रांसपिरेशन से बचाना।
स्टोमेटा पढ़ा Leaf के एपिडर्मिस में, तो इसका फंक्शन क्या है? एक्सचेंज कराना, ट्रांसपोर्टेशन कराना। तो अब देख लेते हैं overall epidermal tissue system help किसमें करेगा। प्रोटेक्शन में हेल्प करेगा, ऑब्वियसली एपिडर्मिस आउटर मोस्ट है तो कवच की तरह काम करता है। पेरेन्काइमेटस सेल का बना हुआ है, पेरेन्काइमेटस सेल का बना हुआ है तो सिक्रीशन में भी हेल्प कर सकता है। ऑब्वियसली हमने बोला भी था कि जो ट्राइकोम्स होते हैं वो कैसे होते हैं, ट्राइकोम सिक्रीटरी होते हैं, ठीक है। प्रोटेक्शन में करेगा obviously, why? Because it is outer most, कवच की तरह काम करेगा। गैसेस एक्सचेंज करेगा, कौन करेगा? स्टोमेटा करेगा। ट्रांसपिरेशन से बचाएगा, यस, कौन करेगा? ट्राइकोम्स करेंगे। और क्यूटिकल करेंगे। कहां पे प्रेजेंट होते हैं क्यूटिकल? Leaf में भी प्रेजेंट होंगे बच्चों, एज वेल एज Stem में भी प्रेजेंट होंगे, डिस्कस किया हमने। एब्जॉर्प्शन कराएगा, कौन कराएगा एब्जॉर्प्शन? Root हेयर्स कराएगा, ठीक है। तो ये हमने ओवरऑल Epidermal Tissue System का फंक्शन भी डिस्कस कर लिया है। अब जो नेक्स्ट Tissue System हम पढ़ने वाले हैं बच्चों, that is the ground tissue system. और आप उठा करके कोई भी एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर देख लो, चाहे Root देख लो, चाहे Stem देख लो, चाहे Leaf देख लो। अब मैं आपको दिखाई देती हूँ, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर Leaf का ही दिखा दूं, मान लो ये है Root हेयर और एपीब्लेमा किसमें आ रहे हैं? पेन चेंज करती हूँ, ध्यान से सुनना। Root हेयर एपीब्लेमा किसमें आ रहे हैं? Epidermal Tissue System में, ठीक है। ये प्रोटोजाइलम, मेटाजाइलम मतलब जाइलम है, और ये फ्लोएम, ये तीन किसमें आ रहे हैं? एक दो तीन, ये किसमें आ रहे हैं? ये आएंगे Vascular Tissue System में। तो तुम एपिडर्मिस वाला हटा दो, वैस्कुलर टिश्यूज हटा दो, तो जो बचा रह गया है वो सारा का सारा क्या है? Ground tissue. ये जितना पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है, चाहे ये कह लो, चाहे ये कह लो, चाहे ये कह लो, ये सारा का सारा क्या है बच्चों? ये सारा का सारा Ground Tissue System है। ज्यादातर आपको किसके टिश्यूज दिखाई दे रहे हैं? ग्राउंड टिश्यू के लिए, इसीलिए इसको फंडामेंटल टिश्यू बोला जाता है। और प्लांट का सबसे ज्यादा हिस्सा कौन बना रहा है तीनों Tissue System में से? सबसे ज्यादा हिस्सा ग्राउंड ही बनाता है। ये देखो, ये पूरा का पूरा वो है तुम्हारा Ground Tissue System है, ठीक है। ये सारा का सारा कॉर्टेक्स ग्राउंड टिश्यू है, ये एंडोडर्मिस ग्राउंड टिश्यू है, ये पिथ ग्राउंड टिश्यू है, ठीक है। एवरीथिंग व्हाट यू आर, जो तुम्हें बल्क में दिखाई दे रहा है बच्चों, ये सारा का सारा सिस्टम Ground Tissue System है, ठीक है, Ground Tissue System है। तो लिखेंगे हम इस बात को, ठीक है। चलो लिखते हैं बच्चों कि Ground Tissue System forms the fundamental tissue system, fundamental tissue system forms the main bulk of the plant body, forms the main bulk of the plant body, ठीक है, अगर ये एनसीईआरटी की लाइन है, अगर मैं एपिडर्मिस हटा दूं और उससे रिलेटेड सारे स्ट्रक्चर्स हटा दूं एंड वैस्कुलर टिश्यूज हटा दूं, जाइलम और फ्लोएम हटा दूं, तो रेस्ट सब कुछ क्या है? Rest all is ground tissue system, rest all is ground tissue system. ठीक है, तो ज्यादातर हिस्सा आपको किसका दिखाई दे रहा है बच्चों? ज्यादातर हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है ground tissue system का। ठीक है बच्चों, okay. Next, next ground tissue system में बच्चों हमने पहले डिस्कस कर लिया है, तीन लेयर आती है, किसकी? कॉर्टेक्स की आती है, पेरिसाइकिल और पिथ, है ना। तो एक एक करके सारा ground tissue system हम डिस्कस करेंगे और कंपैरेटिव स्टडी करेंगे बच्चों। कंपैरेटिव स्टडी हमेशा बेटर होती है याद करने में भी और समझने में भी। तो Root और Stem को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे with respect to ground tissue system. सबसे पहला टिश्यू जो हम डिस्कस करेंगे वो होगा कॉर्टेक्स। बट आपको पता है कॉर्टेक्स खुद तीन लेयर में डिवाइडेड होता है। तो सबसे पहला जो हम डिस्कस करेंगे कॉर्टेक्स में सबसे पहली लेयर किसकी होती है बच्चों? हाइपोडर्मिस। वो लेयर जो सब मतलब जस्ट किसके नीचे प्रेजेंट है, it is present just below the epidermis. तो इसका भी काम क्या होता है बच्चों? इसका भी काम थोड़ा बहुत प्रोटेक्टिव, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना है, so it is protective in nature. और क्या काम है इसका? इसका काम हो सकता है फोटोसिंथेटिक, बट ये फोटोसिंथेटिक एक ही कंडीशन पर हो सकती है जब ये क्या रखे, ये जब अपने पास रखे chloroplast, if chloroplast is present, if chloroplast present. ठीक है, ये ऐसे लिख देती हूँ प्लस एन टी, ठीक है, क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट। और, और क्या फंक्शन हो सकता है इस हाइपोडर्मिस का? अगर मैं इसका नंबर की बात करूं तो या तो ये सिंगल लेयर्ड होता, हो सकती है, सिंगल से मल्टी लेयर्ड हो सकती है। ठीक है, ये जनरल लिख रही हूं मैं कि ये ऐसी हमारी हाइपोडर्मिस हो सकती है। अब मैं देखूंगी डाइकॉट में और Stem में, सॉरी Root में और Stem में कैसी है। भैया अगर हम Root की बात करें तो Root में होती ही नहीं है, उठा करके देख लो एनसीईआरटी। ठीक है, देखो Root, नहीं तो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखो, ये डाइकॉट Root है। डाइकॉट Root में आपको सीधा का सीधा ये कॉर्टेक्स जो लिखा हुआ है ना, ये जनरल कॉर्टेक्स है। आप देखो आपको एपिडर्मिस के नीचे कोई भी हाइपोडर्मिस की लेबलिंग नहीं दिखाई दे रही है, ना डाइकॉट Root में दिखाई देगी ना मोनोकॉट Root में दिखाई देगी, ये भी सिर्फ जनरल कॉर्टेक्स है। That means बच्चों हाइपोडर्मिस Root में होती ही नहीं है। ठीक है, अगर मैं Stem की बात करूं, ठीक है, ये किसकी बात करती हूं, ये देखो, ये है हमारा Stem का ट्रांसवर्स सेक्शन। अगर Stem को कट करके देखेंगे ना, डाइकॉट Stem को, तो हमें ऐसा दिखाई देता है बच्चों, ऐसा दिखाई देगा। इसको भी जूम करके देखेंगे, मान लो सिर्फ इतना सा सेक्शन लेंगे और इतना सा सेक्शन जूम करके देखेंगे तो ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर दिखाई देता है। अब सब तुम्हें घूर घूर के नहीं देखना है, ठीक है, जितना मैं बोल रही हूँ उतना सुनना, तभी समझ में आएगा। ये देखो एपिडर्मिस है, एपिडर्मिस के जस्ट नीचे ये सेल्स बनी हुई है और आप देखो ये सेल्स का जो कॉर्नर है वो थिक है। तो यार हमने पढ़ा तो है कि कॉर्नर थिकनिंग वाला सेल किसको बोलते हैं, कॉर्नर थिकनिंग वाला सेल कॉलेनकाइमा को बोलते हैं। That means ये जो कॉलेनकाइमा है ये क्या है, ये हाइपोडर्मिस है। तो डाइकॉट Stem में जो हाइपोडर्मिस होती है वो कॉलेनकाइमेटस होती है, that means it is made up of collenchyma. अगर मैं आपको मोनोकॉट का दिखाऊं, एक सेकेंड, मोनोकॉट की Stem दिखाऊं, ये मोनोकॉट की Stem है, तो ये देखो एपिडर्मिस है, एपिडर्मिस के बाद ये देखो ये वाली जो सेल दिखा रही है ग्रे कलर की, ये क्या है, हाइपोडर्मिस। देखो यार एनसीईआरटी आपको कभी सिखाती नहीं, एनसीईआरटी के डायग्राम में देखोगे ना तो आप किसी ना पेरेन्काइमल सेल को पहचान पाओगे, ना कॉलेनकाइमा सेल को पहचान पाओगे, ना स्क्लेरेन्काइमा सेल को पहचान पाओगे। जब हम भी पढ़ते थे ना अपने हाई स्टडी में तो हमें ये सब ड्रॉ करना पड़ता था बच्चों, और हर सेल का स्पेसिफिकेशन होता है। जैसे अभी मैंने जब आपको ये सेल दिखाया तो देखो ऐसा बना हुआ है ना, तो ये मतलब ये कॉलेनकाइमेटस है क्योंकि कॉर्नर थिकनिंग मौजूद है। अगर ऐसा बना होता है that means ये पेरेन्काइमेटस है। और अगर ऐसा बना हो सेल के अंदर, इस तरीके का सेल, ठीक है, मोटा है ना, थिकनिंग है क्योंकि स्क्लेरेन्काइमेटस डेड सेल होते हैं, लिग्निन की डिपोजिशन होती है, तो ऐसा बना होता है that means sclerenchyma. देखो सारे सेल ऐसे बने हुए हैं, that means यहाँ की जो हाइपोडर्मिस है वो कैसी है, स्क्लेरेन्काइमा वाली है, ठीक है। तो आपको याद रखना पड़ेगा बच्चों, आपको याद रखना पड़ेगा। पहली बात तो हमने पढ़ा कि Root में होता ही नहीं है, Stem में हमने देखा होता है। अगर मैं डाइकॉट Stem की बात करूं तो डाइकॉट Stem में ये कॉलेनकाइमा के बने हुए हैं, तो कॉलेनकाइमेटस, कॉलेनकाइमेटस, ठीक है। और मोनोकॉट Stem में कैसे हैं ये, मोनोकॉट Stem में है ये स्क्लेरेन्काइमा के बने, तो स्क्लेरेन्काइमेटस। सीडी होती है ना, सीडी प्लेयर, सीडी लगाते हैं, अब तो सीडी कौन ही यूज करता है वैसे, नहीं तो पहले सीडी लगाते शादी की सीडी। सी डी से याद रखना, C D, C for collenchyma, D for dicot. और एम एस धोनी है ना, एम एस धोनी, तो M monocot, S for sclerenchymatous. थोड़ा थोड़ा ट्रिक जो लगा सकते हो यार, ठीक है, तो इससे थोड़ा कंफ्यूजन अवॉइड हो जाती है। तो ये हमारा हाइपोडर्मिस है जो कि सिर्फ कहाँ प्रेजेंट होता है बच्चों, जो कि सिर्फ Stem में प्रेजेंट होता है, Root में होता ही नहीं है। अब मैं बात करती हूँ जनरल कॉर्टेक्स की, ठीक है। अब किसकी बात करूंगी, जनरल कॉर्टेक्स की। सेकेंड जनरल कॉर्टेक्स, General cortex. जनरल कॉर्टेक्स में क्या होता है बच्चों? जनरल कॉर्टेक्स में चाहे तुम डाइकॉट रूट लो चाहे मोनोकॉट रूट लो, वो पेरेन्काइमेटस की बनी होती है, ठीक है। तो मैंने सीधा का सीधा लिख दिया कि रूट में कैसा होता है, पेरेन्काइमेटस। आप देख भी सकते हो डायग्राम बच्चों, ये देखो, ये जो भी पूरा बना हुआ है ना, ये पूरा का पूरा क्या है, ये पूरा का पूरा जनरल कॉर्टेक्स है। और ऐसी सेल हो तो क्या होता है बच्चों, पेरेन्काइमेटस। तुम यहीं पर एनसीईआरटी में लिख भी सकते हो यार, यहीं लिख लो पेरेन्काइमेटस, ठीक है। नेक्स्ट वाले पिक्चर में भी लिख लो, यहाँ पे भी लिख लो पेरेन्काइमेटस, पेरेन्काइमेटस। तो जनरल कॉर्टेक्स हमने क्या देखा, रूट में चाहे मोनोकॉट हो, रूट हो चाहे dicot root, it is parenchymatous. अगर मैं Stem की बात करूं तो देखो Stem में भी लेबलिंग लिखी हुई है, ये देखो Stem में देखो, एक सेकेंड यार, हाँ Stem में देखो ये क्या है, जनरल कॉर्टेक्स। यहाँ पे भी क्या लिखा हुआ है, पेरेन्काइमा। तो यहाँ पर भी किसके बने होते हैं बच्चों, यहाँ पर भी ये बने होते हैं हमारे पेरेन्काइमेटस सेल के। किसके बने होते हैं, पेरेन्काइमेटस सेल के, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर लिखते हैं यार, यहाँ पर लिखते हैं ये बात, एक सेकेंड, यहाँ पर भी किसके बने हुए हैं ये, पेरेन्काइमेटस के, पेरेन्काइमेटस किसमें, डाइकॉट Stem में, ठीक है। अगर मैं मोनोकॉट Stem की बात करूं बच्चों तो आप खोल करके देख लो एनसीईआरटी, किसी चीज की लेबलिंग नहीं कर रखी है, that means यहां पर एज सच डिफरेंशिएशन नहीं है, that means it is absent. Next जो टिश्यू हम डिस्कस करेंगे बच्चों, नेक्स्ट जो टिश्यू हम डिस्कस करेंगे वो क्या होगा, वो होगा हमारा एंडोडर्मिस। एंडोडर्मिस हमने पहले ही लिख लिया था, ये कॉर्टेक्स की सबसे इनर मोस्ट लेयर है। और एक और चीज होती है बच्चों, एंडोडर्मिस के अंदर जो भी टिश्यू अब प्रेजेंट है, all the tissue present inner to endodermis, inner to endodermis, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं स्टील। अब देखो फिर से डायग्राम देखो, बिना डायग्राम के तो हमें क्या ही समझ में आएगा। ये देखो, ये एंडोडर्मिस की लेयर है, है ना। एंडोडर्मिस के बाद ये क्या है, पेरिसाइकिल है, उसके नीचे जस्ट ये प्रेजेंट क्या है, पेरिसाइकिल है। पेरिसाइकिल के बाद ये सेंटर वाला हिस्सा क्या है, पिथ आ रहा है। और पिथ में और क्या क्या चीजें दिखाई दे रही है, एंडोडर्मिस के नीचे जितनी भी चीजें दिखाई दे, चाहे पेरिसाइकिल हो, चाहे पिथ हो, चाहे जाइलम हो, चाहे फ्लोएम हो, वो सारा का सारा हिस्सा क्या कहलाता है बच्चों, वो सारा का सारा हिस्सा स्टील कहलाता है। ओवरऑल क्या कहलाता है, स्टील। तो एंडोडर्मिस के अंदर जो भी टिश्यू दिखाई देते हैं वो सारे के सारे क्या कहलाते हैं, स्टील कहलाते हैं। अब तुम देखो एंडोडर्मिस यहां पर ही सबसे बाहर ब्राउन वाली लेयर कितनी है, एक है।
यहां पर भी ये ब्राउन वाली लेयर आपको कितनी दिखाई दे रही है, एक। तो एंडोडर्मिस जनरली कितनी लेयर होती है रूट में? सिंगल लेयर्ड होती है। Even in case of stem का भी अगर मैं आपको डायग्राम दिखा दूं, ये देखो Stem का एंडोडर्मिस है, ये वाला एक है, ठीक है। यहां पर तुम्हें एंडोडर्मिस की कहीं लेबलिंग दिखाई नहीं दे रही, ये मोनोकॉट रूट है, इसका मतलब मोनोकॉट रूट में एंडोडर्मिस, एंडोडर्मिस नहीं होता है, ठीक है। मोनोकॉट रूट में, सॉरी मोनोकॉट Stem में एंडोडर्मिस नहीं होता है, ठीक है बच्चों। आप डायग्राम कंपेयर करते चलना, ठीक है। तो एंडोडर्मिस की यहां पर बात करूं, if I talk about root, तो रूट में, रूट का एंडोडर्मिस बहुत डिस्टिंक्ट होता है, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे? Distinct endodermis, distinct endodermis. Shape क्या होती है? बैरल शेप, ठीक है। बैरल शेप मतलब जैसे तुम किसको कह सकते हो, सिलेंड्रिकल, सिलेंड्रिकल शेप, ठीक है। किसके बने होते हैं इसके सेल? इसके सेल पेरेन्काइमेटस ही होते हैं, इसको लिख लो पेरेन्काइमेटस। कितनी लेयर हमने पढ़ी ओवरऑल, अभी हम सबका देखा ना हमने, तो यहां पर लिख लेना इट इज सिंगल लेयर्ड। अब इसको बनाओ, ये बनाया तुमने, ये क्या है? Endodermis, this is endodermis, endodermis, ठीक है बच्चों। अब इसकी जो एंडोडर्मिस है ना, इसकी एंडोडर्मिस में एक चीज की डिपोजिशन होती है, उस डिपोजिशन को हम क्या बोलते हैं? उस डिपोजिशन को हम बोलते हैं कैस्पेरियन स्ट्रिप्स। क्या बोल रहे हैं? Casparian strips. ये कैस्पेरियन स्ट्रिप में क्या प्रेजेंट है? सुबरिन प्रेजेंट है। और आपको पता है बच्चों, सुबरिन प्रेजेंट होता है तो पानी पास नहीं करा सकता, मतलब पानी यहां पर नहीं जा सकता, water can not enter. Why? Because यहां पर ये जो डिपोजिशन है किसकी? सुबरिन की, ये सुबरिन की डिपोजिशन की वजह से, मान लो जैसे ये है, एक नेक्स्ट पेज लेते हैं, ये सारी की सारी तुम्हारी एक सेल है, ठीक है। अब इस सेल में हुआ क्या है, इस सेल में सुबरिन प्रेजेंट है पूरा का पूरा, ये क्या है? सुबरिन प्रेजेंट है, सुबरिन। अब सुबरिन के प्रेजेंस होने की वजह से एक स्ट्रिप बन रही है, इस स्ट्रिप को क्या बोलते हैं? कैस्पेरियन स्ट्रिप बोलते हैं। अब क्या होता है, पानी नहीं पास कर पाएगा इस सेल से, क्यों? क्योंकि सुबरिन जो होती है वो इम्परमिएबल होती है।
इसका नेचर क्या है? Impermeable to water. लिग्निन भी पानी नहीं जाने देता, सुबरिन भी पानी नहीं जाने देता, तो भैया फिर पानी इससे पास कैसे करेगा, जाइलम तक पहुंचेगा कैसे, है ना। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये देखो, समझने की कोशिश करना बच्चों, एनाटॉमी बोल के समझाना इट्स वेरी डिफिकल्ट, ठीक है, तो तुम लोग भी थोड़ा कोशिश करना समझने की। ये देखो, ये Root हेयर्स है, ये क्या है, ये Root हेयर्स है। Root हेयर्स का काम क्या है, ये सॉइल में मिलते हैं और सॉइल में क्या प्रेजेंट होता है, पानी। इस पानी को एब्जॉर्ब करते हैं। ये पानी फिर धीरे धीरे किसको पास करेंगे, एंडोडर्मिस को पास करेंगे। बट बच्चों एंडोडर्मिस के पास तो एक स्ट्रिप मौजूद है ना, किसकी, कैस्पेरियन की, जिसपे सुबरिन है, वो तो इसको अंदर जाने ही नहीं देगा, कितनी भी कोशिश कर ले। तो फिर पानी अंदर जाइलम तक पहुंचेगा कैसे, क्योंकि जब तक वो जाइलम तक पहुंचेगा नहीं उसका कंडक्शन कैसे होगा, बाकी प्लांट्स को कैसे मिलेंगे। तो होता क्या है, अब भगवान ने कैस्पेरियन स्ट्रिप दी है तो कोई तरीका भी दिया होगा। आप खुद देखो, मैंने सारे सेल के पास ये सुबरिन की डिपोजिशन नहीं बनाई है। कोई कोई सेल ऐसे होते हैं जिनके पास सुबरिन प्रेजेंट नहीं होता, ऐसे सेल को हम क्या बोलते हैं, पैसेज सेल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, नेक्स्ट पेज पे लिखती हूँ तो वो हो जाएगा हॉचपॉच, ठीक है। हमने क्या पढ़ा बच्चों, हमने पढ़ा कि मोस्ट ऑफ द सेल के पास सुबरिन की डिपोजिशन होती है, बट कुछ ऐसे सेल होते हैं जहां पर सुबरिन डिपोजिशन एब्सेंट होती है, ठीक है। सुबरिन डिपोजिशन एब्सेंट होने की वजह से ऐसे सेल को हम पैसेज सेल बोलते हैं या पाथ सेल बोलते हैं। क्यों पैसेज सेल क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि यहां पर सुबरिन नहीं है तो it will allow the entry of water और आसानी से पानी अंदर चला जाएगा और जाइलम तक पहुंच जाएगा, ठीक है। तो ये काम होता है एंडोडर्मिस ऑफ Root. बच्चों डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, पीवाईक्यू में भी आपको मिलेगा कि कैस्पेरियन स्ट्रिप्स कहां पर मौजूद होते हैं, ठीक है। तो ये किसके एनाटॉमी में दिखाई दे रहा है, चाहे डाइकॉट Root हो चाहे मोनोकॉट Root, ये मिलता है Root के केस में। अगर मैं Stem की एंडोडर्मिस की बात करूं तो भैया पहले लिख लो मोनोकॉट में तो है ही नहीं, मोनोकॉट में आधी से ज्यादा चीजें एब्सेंट ही दिखाई देंगी आपको, इसलिए तो हम बोलते हैं इनका ground tissue system इतना बेहतरीन नहीं होता, ठीक है। अगर मैं डाइकॉट की बात करूं तो डाइकॉट Stem में एंडोडर्मिस को क्या बोला जाता है, डाइकॉट Stem में endodermis is known as starch sheet, starch sheet या स्टार्च ग्रेन, क्योंकि है तो पेरेन्काइमेटस सेल्स की, है ना, तो किसी ना किसी चीज को स्टोर भी कर सकती है। जब जो स्टार्च को स्टोर करे तो हम उसको क्या बोलते हैं, स्टार्च की शीट या स्टार्च ग्रेन, ठीक है। तो मोनोकॉट Stem में एंडोडर्मिस दिखाई दे रहा था, बट सॉरी डाइकॉट Stem में एंडोडर्मिस दिखाई दे रहा था, बट ये मोनोकॉट Stem है, इसमें कहीं भी तुम लेबलिंग नहीं देखोगे, मोनोकॉट में एंडोडर्मिस की कहीं भी तुम लेबलिंग नहीं देखोगे, इसलिए हमने लिखा है एब्सेंट। एक और डिफरेंस है बच्चों कि यहाँ का मोनोकॉट में तो होता ही नहीं है, बट डाइकॉट में जो एंडोडर्मिस होता है ना, डाइकॉट में जो एंडोडर्मिस होता है, जैसे second, not well distinct, not इतना अच्छा नहीं होता जितना Root में होता है, नॉट वेल डिस्टिंक्ट, ठीक है। क्लियर है बच्चों? तो ये हमने पढ़ लिया है तीनों layer of cortex, endodermis, general cortex and hypodermis. अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे बच्चों पेरिसाइकिल, ठीक है। क्या पढ़ेंगे? पेरिसाइकिल। और आप देखो ना, हमने बोला था बच्चों, हमने क्या बोला था, हमने ये बोला था कि एंडोडर्मिस के जो नी-, जी-, नीचे जितनी भी सेल है वो स्टील का पार्ट है। तो सबसे पहले कौन से सेल की मुलाकात हुई आपकी? सबसे पहले पेरिसाइकिल की मुलाकात हुई। तो पेरिसाइकिल को क्या बोला जाता है? Outer most tissue of, outer most tissue of stele. तो सवाल पूछा जाए स्टील का सबसे पहला टिश्यू कौन बनाता है, तो वो पेरिसाइकिल बनाता है, ठीक है। पेरिसाइकिल सिंगल हो सकता है, सिंगल टू मल्टी लेयर्ड हो सकता है। It can be single to multi layered, depend करता है वो Root का है या Stem का है। और क्या होता है, पेरेन्काइमेटस होते हैं या स्क्लेरेन्काइमेटस भी हो सकते हैं। स्क्लेरेन्काइमेटस होते हैं तो क्या प्रोवाइड करेंगे? मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे। और अगर पेरेन्काइमेटस के होंगे तो किसके लिए काम करेंगे? स्टोरेज के लिए काम करेंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं Root और Stem की। अब यहां पर देखो, अगर मैं लिख दूं डाइकॉट Root, ठीक है, तो डाइकॉट Root में पेरिसाइकिल क्या करता है? डाइकॉट Root में पेरिसाइकिल दो काम करेगा, ठीक है। पहली बात तो सिर्फ ये लिखो, एक सेकेंड बच्चों, हाँ, it give rise to, it give rise to lateral roots. Pericycle give rise to lateral roots. What are lateral roots बच्चों? ब्रांचेस बहुत सारी होती है ना रूट्स में, अकेला एक सिर्फ एक ब्रांच थोड़ी होती, बहुत सारी ब्रांचेस होती है। तो हमें पता है Root हेयर्स एपिडर्मिस से आ रहा है, बट वो सारी लेटरल ब्रांचेस कहाँ से आ रही हैं? वो सारी लेटरल रूट्स किसकी एक्सटेंशन है? वो सारी लेटरल रूट्स पेरिसाइकिल की एक्सटेंशन होती है डाइकॉट प्लांट में। तो याद रखना कि डाइकॉट में पेरिसाइकिल क्या करता है? लेटरल रूट्स को बनाता है, ठीक है, पॉइंट नंबर वन। और क्या बनाता है? Pericycle form cambium also.
किस पर्पस के लिए? सेकेंडरी ग्रोथ कराने के लिए। अब पढ़ोगे बच्चों अभी आगे, जब सेकेंडरी ग्रोथ होती है तो प्लांट का मोटापा बढ़ाना होता है, और मोटापे बढ़ाने के लिए हमें कैम्बियम चाहिए। कैम्बियम क्या होता है? मेरिस्टेमेटिक सेल्स होती हैं जो प्लांट के थिकनेस, डायमीटर, गर्थ को इंक्रीज करती हैं, और ऐसी ग्रोथ को हम क्या बोलते हैं? सेकेंडरी ग्रोथ। और हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था बच्चों, आप घास में देख लो, ठीक है, शुगर केन देख लो, गन्ना देख लो, उसकी Stem कभी मोटी होती है, उसका Root कभी मोटा होता है? नहीं, क्योंकि उसमें सेकेंडरी ग्रोथ होती ही नहीं है। तो सेकेंडरी ग्रोथ का जिक्र होगा तो सिर्फ डाइकॉट में होगा, मोनोकॉट में नहीं होगा। कहने का मतलब ये है कि अगर मैं मोनोकॉट Root के बारे में डिस्कस करूं, मोनोकॉट Root के बारे में अगर डिस्कस करूंगी तो वहां पर पेरिसाइकिल एक ही काम कर पाएगा, क्या? लेटरल रूट्स बना पाएगा। Pericycle forms lateral root only. क्यों बच्चों, क्यों? क्योंकि वहां पर कैम्बियम का कोई रोल ही नहीं है, क्योंकि वहां सेकेंडरी ग्रोथ ही नहीं होती, तो लेटरल रूट्स इतनी मेहनत क्यों करे, तो वहां पर वो कोई कैम्बियम नहीं बनाता है, ठीक है। और पेरिसाइकिल Root में होता कैसा है? पेरिसाइकिल चाहे मोनोकॉट Root हो चाहे डाइकॉट Root, इनका नेचर पेरेनकाइमेटस होता है। कैसा होता है? पेरेनकाइमेटस। अगर मैं Stem की बात करूं तो सबसे पहले मैं मोनोकॉट का लिखूंगी। क्यों? क्योंकि देख लो एनसीईआरटी में मोनोकॉट का डायग्राम, मोनोकॉट Stem में आप देख लो बच्चों कोई लेबलिंग नहीं है, दैट मींस मोनोकॉट Stem में होता ही नहीं है। और मैं अगर डाइकॉट Stem की बात करूं तो डाइकॉट Stem में ये दो तरीके के सेल का बना है, इसीलिए इसको हेट्रोजीनस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हेट्रोजीनस। कौन से दो सेल का बना है? हाफ सेल। हाफ सेल कैसी है? हाफ सेल स्क्लेरेनकाइमेटस हैं। अभी डायग्राम दिखाऊंगी बच्चों, वेट करना। हाफ सेल स्क्लेरेनकाइमेटस हैं और हाफ पेरिसाइकिल की सेल कैसे होती हैं? हाफ सेल पेरेनकाइमेटस होती हैं, क्योंकि यहाँ का पेरिसाइकिल स्क्लेरेनकाइमा और पेरेनकाइमा दोनों का बना हुआ है, इसलिए इसको हेट्रोजीनस बोलते हैं। Just look at the diagram, ये डाइकॉट Stem है, ठीक है। ये पूरा का पूरा बच्चों देखो, ये अगर Stem है, ठीक है, Stem को तुमने कट किया है तो तुम्हें ऊपर से ऐसा हिस्सा दिखाई देगा। अब तुम इसका पतला सा सेक्शन कट करके माइक्रोस्कोप के अंदर देखोगे तो ऐसा दिखाई देगा, एपिडर्मिस दिखाई दे रही है, Stem का हेयर दिखाई दे रहा है, हाइपोडर्मिस दिखाई दे रही है, कॉर्टेक्स दिखाई दे रहा है, एंडोडर्मिस दिखाई दे रही है, पेरिसाइकिल दिखाई दे रहा है। इससे अच्छा पिक्चर इसमें दिखाई दे क्योंकि हमने इसको और जूम करके देखा है, सिर्फ इतने से सेक्शन को यहां पर ड्रॉ किया है। तो ये देखो, ये एंडोडर्मिस है, ये जो है ना बच्चों, ये वाली सेल, ये वाली सेल, ये क्या है? पेरिसाइकिल है। This is pericycle.
है ना। और उसमें देखो उसी तरीके की सेल है जैसा भी मैंने बताया था। ये सेल कैसी है? ये सेल स्क्लेरेनकाइमेटस है, ठीक है, कैसी है? स्क्लेरेनकाइमेटस। तो देखो ये, ये जो दो बने हुए हैं बच्चों, ये, ये क्या है? ये जो दो बने हुए हैं ये क्या है? देखो ये इसी डायग्राम से आए, ये देखो इन दोनों का एनलार्ज्ड वर्जन है, है ना। तो आप देखो पेरीसाइकिल जो इस वैस्कुलर बंडल के में अरेंज्ड है, ये क्या है? सारे वैस्कुलर बंडल्स हैं, एक दो तीन चार। तो ये यहाँ वाली कैसी है? स्क्लेरेनकाइमा वाली, ये भी पेरीसाइकिल है। यहाँ पर कैसी है ये? ये जो रेस के फॉर्म में निकल रही है, यहाँ पर कैसी है? पेरेनकाइमेटस है। तो दो तरीके की हैं बच्चों, बीच वाली पेरेनकाइमेटस है, इधर वाली स्क्लेरेनकाइमेटस है, ठीक है। इतना अच्छा डायग्राम एनसीईआरटी में है नहीं कि आप सेल को डिस्टिंग्विश कर पाओ, ठीक है, बट आपने याद रखना है because NCERT लिखती है, तो आपने याद रखना है बच्चों कि हेट्रोजेनस होती है, आधी सेल स्क्लेरेनकाइमा की बनी हुई है और आधी सेल पेरेनकाइमा की बनी हुई है, ठीक है। तो ये हो गया बच्चों पेरीसाइकिल के बारे में, सारा कुछ हमने लिख लिया है। पेरीसाइकिल के बाद जो हम नेक्स्ट डिस्कस करेंगे, एक ही रह गया है, that is pith. That is pith. Pith को मेडुला बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? मेडुला, ठीक है। Pith is known as medulla. तो ये किसकी बनी होती है? ये बनी होती है पेरेनकाइमेटस सेल्स की। पेरेन जनरली पेरेनकाइमेटस सेल्स की होती हैं, कोई एक्सेप्शंस की बात हम यहाँ नहीं करेंगे, नॉट इन दी एनसीईआरटी, ठीक है। विथ इंटरसेलुलर स्पेसेस, यहाँ वाली जो पेरेनकाइमेटस सेल्स है ये इंटरसेलुलर स्पेसेस वाली है। अब चलो रूट और Stem में देखते हैं कैसी है, ठीक है। अब इसके लिए हम कंपेयर करेंगे, एनसीईआरटी में देखोगे तो कुछ कंपेयर नहीं कर पाओगे। ये देखो, ये जो बीच का हिस्सा है ना, ये, ये पिथ है, ठीक है। यहां पर ये जो बीच का हिस्सा है ये पिथ है। तो देखो मोनोकॉट में पिथ कितनी बड़ी है, है ना, कितनी लार्ज है, आपको प्रॉपरली दिखाई देती है। तो मोनोकॉट के केस में हम बोलते हैं कि जो मोनोकॉट रूट की पिथ होगी दैट इज वेल डेवलप्ड। और डाइकॉट में देखो ना कितनी छोटी सी थी, प्रॉपरली डेवलप नहीं थी और ना प्रॉपरली दिखाई दे रही थी। तो चलो लिखते हैं यार, ठीक है, इस बात को लिखते हैं कि जो रूट है, if I talk about dicot root, तो डाइकॉट रूट में पिथ नॉट वेल डेवलप्ड, या तुम बोलते हो स्मॉल, प्रॉपरली दिखाई ना दे तो कौन इनकॉन्सिपिक्वस, क्या बोलते हैं, इनकॉन्सिपिक्वस, ठीक है, अभी हमने देखा भी था। और अगर मोनोकॉट की बात करूं तो इसका उल्टा कर दो, मोनोकॉट में देखो एनसीईआरटी का डायग्राम में लगता है दोनों का पिथ सेम है, बट जो हमने डायग्राम देखा है ना उसमें प्रॉपरली दिखाई देता है कि मोनोकॉट में बड़ा वाला पिथ है, वेल डेवलप्ड पिथ है, लार्ज है और कॉन्सिपिक्वस है।
ठीक है, Stem की बात करूं तो ये देख लो Stem, यहां पर देखो कोई पिथ दिखाई दे रहा है, कोई पिथ नहीं है। यहां पर भी देखना कोई लेबलिंग नहीं है पिथ की, मतलब मोनोकॉट Stem में तो कोई पिथ होती ही नहीं है, है ना। और ये देखो यहां पर ये हिस्सा क्या है, इतना बड़ा डाइकॉट Stem में पिथ है, है ना। और पिथ ये देखो पर्पल कलर का जो है वो पिथ है, और पिथ यहां पर भी प्रेजेंट है, दो वैस्कुलर बंडल के बीच में भी। ये सारे के सारे जो कोन्स है ना बच्चों, ये वैस्कुलर बंडल्स है। तो देखो ये सारा का सारा वैस्कुलर बंडल के बीच में भी फैला हुआ है, किस फॉर्म में, रेस के फॉर्म में, ये सारा का सारा रेस के फॉर्म में फैला हुआ है, है ना। इसको क्या बोलते हैं, इस रेस को मेडुलरी रेस। क्या बोलते हैं बच्चों, इस रेस को हम बोलते हैं मेडुलरी रेस। तो मेडुलरी रेस कहां पर दिखाई दी, सिर्फ सिर्फ दिखाई दी है डाइकॉट Stem में। मोनोकॉट में तो पिथ ही नहीं होती, मेडुला ही नहीं होता, तो मेडुलरी रेज भी नहीं है। ठीक है, तो समझना है, एक बार देख लेना है बच्चों, और फिर इंटरनल स्ट्रक्चर याद रखना है। तो Stem में हम क्या लिखेंगे, Stem में हम लिखेंगे, अगर मैं डाइकॉट Stem की बात करूं तो वेल डेवलप्ड, वेल डेवलप्ड, ठीक है, क्या होता है, well developed. And you can also write well developed, well developed medullary rays are also present. Medullary, medullary rays are present. You can define medullary rays. Medullary rays क्या होती है बच्चों? Extensions of pith, extensions of pith cells. आप एनसीईआरटी में देखो बच्चों मेडुलरी रेज की labelling, extension of pith cells between vascular bundle, between vascular bundle in dicot stem. ठीक है, डाइकॉट Stem में लिख लिया। अगर मैं मोनोकॉट Stem की बात करूं तो सरासर क्या लिख दो, एब्सेंट। तो आप खुद देख सकते हो बच्चों कि मोनोकॉट Stem में जो हमारा ग्राउंड टिश्यू है वो प्रॉपरली डिफरेंशिएटेड है ही नहीं, प्रॉपरली डिफरेंशिएटेड है ही नहीं। ठीक है, जितना बेटर डाइकॉट में होता है। तो हमने Root और Stem को बच्चों डिस्कस कर लिया है, with respect to ground tissue system discuss किया है, बट अभी हमने Leaf का तो ग्राउंड टिश्यू डिस्कस किया ही नहीं। तो चलो नेक्स्ट हम क्या पढ़ेंगे, ground tissue system, ground, ground tissue system of leaf, ground tissue system of leaf. ठीक है, अच्छा एक, एक बात मेरे को आप लोग से करनी है। देखो होता क्या है बच्चों, आप सबको पता है, मैंने बताया है कि हमें लेक्चर्स असाइंड होते हैं, है ना। कोशिश करते हैं कभी कभार लेक्चर एक्सटेंड करने की, बट वो हमारे उसमें नहीं होता कि हम अपने मन मर्जी के हिसाब से चार की जगह छः या दस लेक्चर ले लें। लेक्चर प्लान प्लानर प्लान्ड होता है ऑलरेडी, है ना। तो आपको बताया था कि पीजीआर में we have been assigned only three lectures. फिर भी बच्चे लिखते हैं कि मैम इतना बड़ा लेक्चर, बच्चों तीन लेक्चर में एडजस्ट करना है तो लेक्चर का ड्यूरेशन तो बड़ा होगा ना यार। आपको ढाई घंटे पढ़ने में प्रॉब्लम हो रही है, आप खुद सोचो ये आपके लिए तो है, हमें हम भी तो ढाई घंटे खड़े रह करके वो लेक्चर रिकॉर्ड कर रहे हैं कंटिन्यूअसली, ठीक है। तो आप सोचो बच्चों इस बारे में, ठीक है। तो यार प्लीज परिश्रम, हार्डवर्क करिए, ठीक है, उससे मत पीछे भागिए, बिकॉज अल्टीमेटली जो भी चीज़ किया जा रहा है वो आपके भले के लिए किया जा रहा है, है ना। जैसे आपको कंटेंट मिल सके अच्छा, अगर मैं कंसाइज करूंगी तो इसमें बेनिफिट होगा आपको, किसका नुकसान होगा, मैम का या आपका? आपका। बच्चों इस चीज को रियलाइज करो एंड स्टॉप कंप्लेनिंग, ठीक है। ड्यूरेशन लंबा, आप पॉज कर लो, आप ब्रेक ले लो, आपको पहले भी तो सिखाया ना बच्चों, आप ब्रेक लेकर के कंटिन्यू किया करो, है ना। बट हमारी रोने की आदत है, हमें वो नहीं करना चाहिए, है ना, उससे हमारा ही नुकसान होगा। ओके, तो स्टार्ट करते हैं बच्चों। अगर मैं Leaf की बात करूं बच्चों, जब मैं बोलती हूँ ना बच्चों, फटाक से तुम लोगों को क्या करना है, Leaf की एनाटॉमी खोल करके बैठ जानी है, बिकॉज बिना डायग्राम के आपको नहीं समझ में आएगा चैप्टर्स। बच्चों को थोड़ी प्रॉब्लम आती है क्योंकि आपने माइक्रोस्कोप के अंदर कुछ देखा ही नहीं है, आपने स्टडी ही नहीं की है इंटरनल स्ट्रक्चर की, है ना। तो फटाक से खोल करके बैठ जाओ। और यहाँ का जो ग्राउंड टिश्यू होता है ना Leaf का, इसको हम मीजोफिल सेल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मीजोफिल सेल बोलते हैं, ठीक है। यहां का जो मीजोफिल सेल होता है ना, that is not distinguished into, not distinguished into cortex. यहां पर तुम्हें कोई कॉर्टेक्स नहीं दिखाई देगा, है ना, और कोई पिथ नहीं दिखाई देगा, कुछ भी नहीं दिखाई देगा Leaf में। यहां पर जो ग्राउंड टिश्यू का नाम है वो क्या नाम है, वो मीजोफिल सेल नाम है। अब हमें पता है हमारे पास दो तरीके की लीव्स होती हैं, और ये मीजोफिल सेल किसकी बनी होती है बच्चों, ये तो हमने फोटोसिंथेसिस चैप्टर में पढ़ लिया है। तो मीजोफिल सेल किसकी बनी होती है, they are made up of parenchymatous cell. अब हमें पता है बच्चों हमारे पास दो Leaf होती है, dicot leaf and monocot leaf. Monocot में जो चाहे ये वाला सरफेस देख लो एडैक्सियल चाहे अबैक्सियल, दोनों सरफेस बिल्कुल सेम होता है। इधर भी थिक क्यूटिकल, इधर भी थिक क्यूटिकल, इधर 50 स्टोमेटा फॉर एग्जांपल, इधर भी 50 स्टोमेटा, मतलब दोनों सरफेस बिल्कुल सेम है। इसी रीजन की वजह से इसको आइसोबाइलेटरल Leaf भी कहा जाता है। क्या बताया, बोला जाता है isobilateral leaf. Iso mean same. Dicot में एक अपर सरफेस था, एक लोअर सरफेस था, इधर मोटी क्यूटिकल, इधर पतली क्यूटिकल, इधर कोई स्टोमेटा नहीं, इधर बहुत ज्यादा स्टोमेटा, दोनों सरफेस अलग अलग है, तो इसको हम डॉर्सी वेंट्रल Leaf भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, अभी हमने हेडिंग दे दी है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हम इसको पढ़ेंगे with respect to ground tissue, या कह सकते हो कि इनमें मीजोफिल सेल किस किस हिसाब के होते हैं। अगर मैं डाइकॉट पे बात करूं तो जो मीजोफिल होता है ना, मीजोफिल एग्जिस्ट करता है दो फॉर्म में, एक पैलिसेड मीजोफिल, अभी डायग्राम दिखाऊंगी टेंशन मत लेना, ठीक है, या आप खुद ही देख सकते हो, एक स्पॉन्जी मीजोफिल, स्पॉन्जी मीजोफिल। अगर आप डायग्राम खोल करके बैठे हो बच्चों तो आपको दिख रहा होगा, आपको दिख रहा होगा कि जो पैलिसेड मीजोफिल है उनका शेप कैसा है, ऐसा बड़ा बड़ा है, इलोंगेटेड, और एक के बाद एक ऐसे अरेंज्ड है, है ना। दैट मीन्स अगर मैं इनका शेप लिखूं तो कैसा लिखूंगी, इलोंगेटेड, कॉम्पैक्टली अरेंज्ड है। कॉम्पैक्टली अरेंज होने की वजह से स्पेसेस दो सेल्स के बीच में नहीं है, ऊपर के तरफ प्रेजेंट होते हैं। आप देखो ये आपको कहां पर दिखाई देंगे, एडैक्सियल की तरफ। मैं आपको दिखा देती हूं, ये देखो, ये देखो मीजोफिल, ये पूरा का पूरा ग्राउंड टिश्यू है, ये ग्रीन जो पार्ट है पूरा का पूरा ग्राउंड टिश्यू है। अब यहां पर ग्राउंड टिश्यू दो तरीके का दिखाई दे रहा है, एक दिखाई दे रहा है इस पैलिसेड मीजोफिल और एक दिखाई दे रहा है स्पॉन्जी मीजोफिल। अलग अलग क्यों है, देखो शेप अलग है, इसकी इलोंगेटेड शेप है, इसकी ओवल या स्फेरिकल है। यहां पर देखो सेल्स के बीच में कितना ज्यादा स्पेस है, यहां पर देखो दो सेल के बीच में कोई स्पेस नहीं है, इसलिए लिखा है इनका शेप इलोंगेटेड है, कोई स्पेस नहीं। प्रेजेंट किधर की तरफ है, ये वाला, ये वाला प्रेजेंट है ऊपर की तरफ, ये वाला किधर की तरफ प्रेजेंट है, नीचे की तरफ प्रेजेंट है। ऑब्वियसली अगर ये ऊपर की तरफ प्रेजेंट होगा, इधर लाइट ज्यादा है, दैट मीन्स इधर क्लोरोफिल ज्यादा होंगे, और क्लोरोफिल ज्यादा होंगे तो कलर भी ज्यादा ग्रीन होगा। तो इनका कलर ज्यादा ग्रीन होता है, इनका कम ग्रीन होता है। तो लिखते हैं यार ये बात, ठीक है, लिखते हैं ये बात। तो क्योंकि ऊपर की तरफ होते हैं, इनका जो क्लोरोप्लास्ट होता है, क्लोरोप्लास्ट होगा उधर की तरफ ज्यादा होगा, जिसकी वजह से इनका जो कलर आएगा वो ज्यादा डार्क ग्रीन होगा। अब इनकी शेप इस तरीके की है, तो ऐसी शेप को हम क्या बोलते हैं, ओवल बोलेंगे या स्फेरिकल बोलेंगे, ठीक है। और आपने देखा कि स्पॉन्जी में कितने सारे स्पेसेस मौजूद थे, ठीक है। और क्या डिफरेंस देखा हमने, ये किधर की तरफ थे, लोअर एपिडर्मिस की तरफ, और लोअर की तरफ है, लाइट ज्यादा पड़ती नहीं है तो क्लोरोप्लास्ट का नंबर भी कुछ खास होगा नहीं, नीचे एरो मतलब कम है, तो जो कलर होगा वो लेस ग्रीन होगा या कह सकते हो लाइट ग्रीन होगा, ठीक है। तो ये डिफरेंस है पैलिसेड और मीजोफिल में, सॉरी पैलिसेड और स्पॉन्जी मीजोफिल में। और इस तरह के कहाँ मिलता है, डाइकॉट में। बच्चों अगर आप तो मोनोकॉट देखो ना, तो मोनोकॉट में इस तरीके की कोई डिफरेंशिएशन नहीं है। आप देखो सारे सेल्स आपको सेम जैसे दिखाई दे रहे होंगे। That means mesophyll is not differentiated into palisade and spongy, palisade and spongy.
जितनी भी सेल्स हैं, all cells are almost of same shape and size, same shape and size. और ये भी रीजन है बच्चों कि इसको क्यों बोलते हैं आइसोबाइलेटरल Leaf. आप देख लो डायग्राम, मैं भी आपको दिखा देती हूँ। ये देखो, ये सारा का सारा क्या है, ये सारा का सारा तुम्हारा स्पॉन्जी सेल है, ये सारा का सारा स्पॉन्जी सेल। आप कोई डिफरेंस देख रहे हो इसमें? नहीं। तो ये सारे के सारे को सिर्फ देखो क्या डिफाइन किया हुआ है, मीजोफिल, कोई पैलिसेड, कोई स्पॉन्जी नहीं, क्योंकि ये मोनोकॉट की Leaf है, है ना। तो जब आप कट करके इसको देखोगे तो सारी की सारी सेल्स एक लगभग लगभग एक शेप की होंगी और एक साइज की होंगी। तो बच्चों हमने ग्राउंड टिश्यू डिस्कस कर लिया है, है ना, ग्राउंड टिश्यू डिस्कस कर लिया है with respect to leaf also, with respect to leaf also, है ना। तो हमने डिफरेंस भी देख लिया है दोनों में। तो हमने दो Tissue System बिल्कुल कंप्लीट कर लिए हैं, the ground tissue and the epidermal tissue system. So next is vascular tissue system, जिसमें हम बात करेंगे जाइलम और फ्लोएम के अरेंजमेंट के बारे में। तो हम डिस्कस करते हैं बच्चों कितने तरीके के Tissue System होते हैं। पहला जो Vascular Tissue System होता है हम उसको बोलते हैं रेडियल। क्या बोलते हैं? रेडियल। Let's see कि रेडियल अरेंजमेंट क्या होती है, ठीक है। मैं अब आपको दिखाती हूँ, एक second, yes let's draw a circle, ठीक है। यहां पर सिर्फ इंटरनल स्ट्रक्चर बना रहे हैं बच्चों। अब यहां पर अगर मैं Root का एग्जाम्पल लूं, कैसे याद करोगे? R for radial and R for root. तो Root में कैसे Vascular Tissue System अरेंज होते हैं देखना। यहां पर you will get to see xylem, इस वाले रेडियस पर आपको क्या दिखाई देंगे? जाइलम। इस वाले रेडियस पर क्या दिखाई दे रहे हैं? जाइलम। इस वाले रेडियस पे क्या दिखाई दे रहे हैं? जाइलम। तो फ्लोएम कहाँ गए? फ्लोएम प्रेजेंट होते हैं इस वाले रेडियस पर। यहां पर क्या प्रेजेंट है बच्चों? फ्लोएम है। तो अगर Root का तुम ट्रांसवर्स सेक्शन कट करके देखोगे, ठीक है, P for phloem and X for xylem, तो जाइलम और फ्लोएम की रेडियस देखो सेम नहीं है, they are arranged on, they are arranged on different radius, different radii. तो जब इस तरीके का सिस्टम होता है बच्चों, ऐसे सिस्टम को हम क्या बोलते हैं? रेडियल Vascular Tissue System, जो कि किसमें दिखाई देता है? Root में। R for radial and R for root. मैं आपको दिखा भी सकती हूँ बच्चों, एक सेकेंड, हमारे पास एनसीईआरटी में डायग्राम भी है, ये देखो।
ठीक है, ये किसका डायग्राम है? फॉर एग्जाम्पल ये डाइकॉट Root का, चाहे तुम डाइकॉट Root देखो चाहे मोनोकॉट देखो, हमने सिर्फ एक गोला जो बनाया ना बच्चों, हमने सिर्फ इतना ही पोर्शन दिखाया। क्यों? क्योंकि वैस्कुलर टिश्यूज जो होते हैं वो एकदम सेंटर पर ही मौजूद होते हैं। अब हमने ये सब क्यों नहीं बनाया? क्योंकि इसके बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, Epidermal Tissue System कवर कर चुके हैं, हम ये ग्राउंड टिश्यू भी कवर कर चुके हैं, अब हमें अंदर से मतलब है, इसलिए सिर्फ अंदर वाला हिस्सा ड्रॉ किया है। तो आप देखो ये जो आपको ब्राउन कलर से दिखाई दे रहा है ना, ये पूरा का पूरा क्या है? जाइलम। ये पूरा का पूरा क्या है? जाइलम। ये भी क्या है? जाइलम। ये भी क्या है? जाइलम। ये जो है ना ऐसे अरेंज जो है, ये क्या है बच्चों? फ्लोएम। ये क्या है? फ्लोएम। तो आप देखो जाइलम अपने रेडियस पे मौजूद है, फ्लोएम का अपना ठिकाना है, अपना रेडियस है। तो जब इस तरीके का सिस्टम होता है, तो चाहे तुम डाइकॉट देख लो चाहे मोनोकॉट, मोनोकॉट में भी देखो ऐसा ही है, ये सारे ब्राउन जो मरून कलर के हैं सारे के सारे जाइलम है, ये जो छोटे छोटे हैं ये सारे के सारे क्या है? फ्लोएम है। तो देखो सबकी अपनी रेडियस है, सो इसको हम बोलते हैं रेडियल सिस्टम। तो ये किसमें दिखता है बच्चों? Root में। और आप देखो बच्चों इस वैस्कुलर टिश्यूज में तुम्हें कहीं कैम्बियम की लेयर दिखाई दे रही है? अभी आपको, आपको नहीं पता कैम्बियम, भूल जाओ, आपको लेबलिंग कहीं दिखाई दे रही है? चाहे तो मोनोकॉट Root देखो, नहीं दिखाई दे रहा कहीं भी कैम्बियम। यहां पे भी तुम्हें कहीं कैम्बियम दिखाई दे रही है, लेबलिंग नहीं दिखाई दे रही है। That means हम क्या लिखने वाले हैं? हम लिखने वाले हैं कि इनके में कैम्बियम प्रेजेंट नहीं होता, कैम्बियम एब्सेंट। अच्छा, अगर कैम्बियम नहीं है बच्चों, कैम्बियम एक मेरिस्टेमेटिक लेयर होती है। कैम्बियम क्या होती है? कैम्बियम एक मेरिस्टेमेटिक लेयर होती है, मेरिस्टेमेटिक लेयर होती है। और ये मेरिस्टेमेटिक लेयर जरूरी है किसके लिए? It is used during, it is responsible for, it is responsible for secondary growth. It helps in secondary growth. Secondary growth का मतलब क्या होता है बच्चों? सेकेंडरी ग्रोथ का मतलब होता है जब प्लांट मोटा होता है। जैसे आपने आम, पीपल, बरगद, ये सारे डाइकॉट्स है, तो आपने देखा होगा कितने थिक होते हैं। क्यों? क्योंकि सब में सेकेंडरी ग्रोथ मौजूद है। तो डाइकॉट्स में सेकेंडरी ग्रोथ कराने के लिए कैम्बियम बहुत जरूरी है। बट अभी मैंने आपको डाइकॉट का भी डायग्राम दिखाया है, तो देखो डाइकॉट में भी कैम्बियम नहीं है। तो बच्चों अगर डाइकॉट रूट्स में कैम्बियम होती ही नहीं है तो ये पीपल के जो जड़ है, जड़ है, आम के जो पेड़ का जड़ है, फिर वो इतना मोटा कैसे हो गया? उसने सेकेंडरी ग्रोथ कैसे की? अब ध्यान से सुनना, कैम्बियम कभी शुरू से प्रेजेंट नहीं होता Root के केस में, भले वो डाइकॉट Root ही हो, बट कैम्बियम कभी शुरू से प्रेजेंट होता ही नहीं है। बट हमने तो देखा है डाइकॉट Root को मोटा होते हुए, पीपल का एग्जाम्पल ले लो। That means जब वो बाद में सेकेंडरी ग्रोथ करना होता है तब कैम्बियम बन जाता है। तो हम लिखेंगे cambium Cambium develops later on, cambium develops later on in case of dicots. Dicots को जब सेकेंडरी ग्रोथ परफॉर्म करनी होगी तो बाद में डेवलप हो जाएगा। मोनोकॉट में ना पहले था ना कभी बाद में आएगा, क्योंकि मोनोकॉट सेकेंडरी ग्रोथ नहीं करते हैं। ठीक है, तो ये हो गया हमारा सबसे पहला vascular tissue system, that is radial. Next हम बात करेंगे बच्चों कंजॉइंट की। ठीक है, कंजॉइंट की। अब कंजॉइंट और रेडियल में फर्क क्या है? कंजॉइंट, कंजॉइंट का मतलब जॉइंट का ऐसा मतलब साथ साथ है ना, वहां पर क्या थे, अलग अलग रेडियस पे थे। तो तुम ऐसे रिलेट कर सकते हो, जॉइंट का मतलब क्या क्या है, साथ साथ। दैट मीन्स यहां पर जाइलम और फ्लोएम एक ही रेडियस या रेडियाई पर मिलेंगे। कैसे, देखो एक डायग्राम बनाते हैं, इंटरनल स्ट्रक्चर दिखा रहे हैं क्योंकि बाहर बाहर का ग्राउंड टिश्यू एपिडर्मल हमने सब पढ़ लिया है। ये हमारी पेरिसाइकिल की लेयर है, ठीक है, पेरिसाइकिल की लेयर है। पेरिसाइकिल के ही अंदर आपको जाइलम फ्लोएम दिखना शुरू हो जाते हैं। तो कंजॉइंट में क्या होता है, ये देखो एक second, let me draw it first. ये देखो यहां पर अंदर की तरफ जाइलम होता है बच्चों, और बाहर की तरफ आपको किसकी प्रेजेंस दिखाई देगी, फ्लोएम की। तो आप देखो ये एक रेडियस पर नहीं है, ये भी एक रेडियस पर है, ये भी एक रेडियस पर, ये भी एक रेडियस पर। तो यहां पर आप देख सकते हो कि xylem and phloem they are present on, ऐसे लिख लेना, xylem and phloem they are present on same radius. बच्चों यहां पर ये जो मैंने बनाया है ये व्हाइट कलर से, ये सारे के सारे क्या हैं, वैस्कुलर बंडल्स। मैंने यहाँ पर कितने वैस्कुलर बंडल्स बनाए हैं, चार वैस्कुलर बंडल्स बनाए हैं, और उन वैस्कुलर बंडल्स के अंदर मैंने जाइलम और फ्लोएम की प्रेजेंस दिखाई है। जाइलम मैंने अंदर की तरफ दिखाया है, सेंटर की तरफ, क्योंकि ऐसे ही अरेंजमेंट होती है। अब आप सोचो कि मैम मैं आपने सिर्फ चार वैस्कुलर बंडल क्यों बनाए, तो बच्चों ये वेरी कर सकता है, ठीक है, आप चार बना लो, पांच बना लो, छह बना लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। हमें तो बस ये समझना है कि जब जाइलम और फ्लोएम एक साथ मौजूद हो तो उसको हम कंजॉइंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कंजॉइंट बोलते हैं। अब कंजॉइंट में भी बहुत सारे केसेस होते हैं, कंजॉइंट में भी बहुत सारे केसेस होते हैं। देखो फॉर एग्जाम्पल कंजॉइंट को हम डिवाइड करेंगे, ठीक है, कंजॉइंट को हम क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं। पहला जो बेसिस हम पढ़ेंगे डिवीजन का, पहला जो बेसिस हम पढ़ेंगे डिवीजन का, एक second, yes, that would be on the presence of या एब्सेंस ऑफ कैम्बियम, प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ कैम्बियम, इस बेसिस पर होगा। तो चलो आओ देखते हैं।
अगर बच्चों ध्यान से सुनना, बना लेते हैं वैस्कुलर बंडल्स, चार वाला एग्जाम्पल ले रहे हैं, यहाँ पर भी चार वाला एग्जाम्पल ले रहे हैं, ठीक है। हमें पता है जाइलम कहाँ होता है बच्चों, अंदर की तरफ बना लो। तुम्हें पता है फ्लोएम कहाँ होता है, बाहर की तरफ लिख लो। सेम यहाँ पे भी यही करोगे, ठीक है। आपको लगेगा मैम ने दोबारा बना दिया, बिल्कुल दोबारा बना दिया है, ठीक है। अब हमें दूसरा कॉन्सेप्ट समझना है। अगर इन जाइलम और फ्लोएम के बीच में, अगर इन जाइलम और फ्लोएम के बीच में ये लेयर दिखाई दे, ये लेयर किसकी है? ये लेयर कैम्बियम की लेयर है। अगर कैम्बियम प्रेजेंट हो, ठीक है, ऐसे सिस्टम को कंजॉइंट तो बोलेंगे ही बोलेंगे, क्योंकि जाइलम और फ्लोएम सेम रेडियस है। कंजॉइंट के साथ साथ इसको ओपन कहा जाता है। क्यों? क्योंकि कैम्बियम होगा तो ये सेकेंडरी ग्रोथ कराएगा, मतलब सेकेंडरी ग्रोथ के लिए इसके दरवाजे खुले हुए हैं, ऐसे रिलेट करके याद करना। तो cambium present, so they are open for secondary growth, open for secondary growth. तो हमें तो पता है ना कि सेकेंडरी ग्रोथ किसमें होती है। देखो कंजॉइंट पहले ये समझ लेना बच्चों, जैसे रेडियल कहां पर मिलता था, रूट में, it can be the dicot और it can be इधर मोनोकॉट। कंजॉइंट कहां मिलेगा? कंजॉइंट मिलेगा Stem में और कंजॉइंट मिलेगा Leaf में। कहां मिलेगा? Stem और Leaf में। ऐसे अभी मोटा मोटा समझ लो। अब डाइकॉट और मोनोकॉट के स्पेसिफिकली बात करते हैं। अगर ये सेकेंडरी ग्रोथ करा रहे हैं, अगर ये सेकेंडरी ग्रोथ करा रहे हैं तो ये कहां पर दिखते होंगे? जाहिर सी बात है डाइकॉट Stem में, क्योंकि सेकेंडरी ग्रोथ सिर्फ और सिर्फ डाइकॉट्स में होती है, ठीक है। यहां पर देखो कोई कैम्बियम की रिंग नहीं है, दैट मींस इस वाले केस में, इस वाले केस में कैम्बियम क्या है? एब्सेंट है। और अगर कैम्बियम एब्सेंट होगा that means there would be no secondary growth, no secondary growth. इनके लिए सेकेंडरी ग्रोथ के दरवाजे बंद हैं। तो ये कंजॉइंट तो है ही, कंजॉइंट क्यों है इसका रीजन हमें ऑलरेडी पता है, बट क्योंकि कैम्बियम नहीं है, एक मेरिस्टेमेटिक लेयर प्रेजेंट नहीं है, इसको हम क्या बोलेंगे? क्लोज्ड बोलेंगे, ठीक है। और आप देखो घास का रूट देख लो, मोटा होता है नहीं होता है, क्यों? वो हमने रीजन पढ़ लिया। घास की जो Stem है मोटी होती है नहीं होती है, क्यों? क्योंकि उसमें सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होता है। तो ये वाला किसमें आ जाएगा एग्जाम्पल? ये वाला एग्जाम्पल आ जाएगा बच्चों मोनोकॉट Stem के अंदर। मोनोकॉट के Stem इसीलिए इतने पतले होते हैं क्योंकि उनके पास कैम्बियम नहीं होता जो सेकेंडरी ग्रोथ करा करके उनकी थिकनेस इंक्रीज कर पाए। इवन लीव्स, लीव्स को मोटा होते हुए देखा है? लीव्स को बड़ा होते हुए देखा होगा, बड़ा होना प्राइमरी ग्रोथ कहलाता है, बट मोटा होते हुए देखा है नहीं।
Leaf में सेकेंडरी ग्रोथ कभी होती ही नहीं है, दैट मीन्स उनके पास भी कैम्बियम मौजूद नहीं होता। तो उनके पास भी कैसा सिस्टम है? उनके पास भी कंजॉइंट क्लोज सिस्टम है, चाहे डाइकॉट ले लो चाहे मोनोकॉट ले लो, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्लियर हो गए कि पर्टिकुलरली डाइकॉट के पास कैसा होता है, ओपन सिस्टम, और मोनोकॉट के पास कैसा होता है, क्लोज सिस्टम। यहाँ पर हमने एक चीज और पढ़ी है, देखो ये कैम्बियम कहाँ पे प्रेजेंट है? ये कैम्बियम प्रेजेंट है बिटवीन टू वैस्कुलर बंडल। एक सेकेंड, एक सेकेंड, सॉरी नॉट बिटवीन, ये एक वैस्कुलर बंडल है ना, ये एक वाइट जो बनाया है ये एक वैस्कुलर बंडल है जिसके अंदर जाइलम और फ्लोएम है, है ना। तो it is present within the vascular bundle, ये एक वैस्कुलर बंडल के अंदर मौजूद है। इस वाले कैम्बियम को हम क्या बोलते हैं? इस वाले कैम्बियम को हम बोलते हैं इंट्रा फेसिकुलर कैम्बियम। क्या बोलते हैं? इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम, जो एक तरीके का लेटरल मेरिस्टेम था बच्चों, जो हमने पढ़ रखा है। हमने पढ़ा था ना कि लेटरल मेरिस्टेम ही सेकेंडरी ग्रोथ कराते हैं, हेल्प करते हैं, और लेटरल मेरिस्टेम के अंदर तीन एग्जाम्पल्स पढ़े थे, उसमें से एक एग्जाम्पल हमने पढ़ा था इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम, या इसको फेसिकुलर वैस्कुलर कैम्बियम बोलते हैं, और मैंने बोला था आगे पढ़ाऊंगी। तो देखो ये वही लेटरल मेरिस्टेम है जो कि क्या करा रहा है, सेकेंडरी ग्रोथ करा रहा है, किसमें, डाइकॉट Stem में, ठीक है। तो हमने कंजॉइंट का एक केस तो ले लिया कि कंजॉइंट कैम्बियम के प्रेजेंस पर ओपन बन जाता है और कैम्बियम के एब्सेंस पर क्या बन जाता है, क्लोज्ड। एक और कंडीशन होती है डिफाइन करने की, ठीक है, एक और कंडीशन है, ठीक है। कंजॉइंट कैन बी डिफाइंड, देखो एक होता है बच्चों कोलैटरल सिस्टम, ठीक है, और एक होता है बाई कोलैटरल सिस्टम। कोलैटरल में भी दो पढ़ोगे, एक पढ़ोगे कोलैटरल ओपन और एक पढ़ोगे कोलैटरल क्लोज्ड, ठीक है। अब मैं तुम्हें सिर्फ एक वैस्कुलर बंडल के रिस्पेक्ट में लेके समझाऊंगी, बार बार गोला क्या बनाना, एक वैस्कुलर बंडल बनाते हैं। ये एक वैस्कुलर बंडल है, ये एक वैस्कुलर बंडल है, ठीक है, और यहाँ पे भी एक वैस्कुलर बंडल है, ठीक है। होता क्या है, हमें पता है जाइलम अंदर की तरफ है, जाइलम अंदर की तरफ है, फ्लोएम बाहर की तरफ है, फ्लोएम बाहर की तरफ है। अगर एक ही फ्लोएम का पैच हो, देखो यहां पे भी एक फ्लोएम का पैच है, यहां पे भी एक फ्लोएम का पैच है, तो वो कैसा सिस्टम बन जाता है, वो कोलैटरल सिस्टम बन जाता है। कैसा बन जाता है बच्चों, दैट फॉर्म्स कोलैटरल सिस्टम।
यहां पर क्या होता है, ठीक है, फ्लोएम के दो पैचेस मौजूद होते हैं और जाइलम बीच में प्रेजेंट होता है। तो यहां पर फ्लोएम के कितने पैचेस है बच्चों? दो, तभी इसका नाम क्या है? Bi, two patches of phloem, two patches of phloem. अब कोलैटरल का मतलब तो समझ लिया, अब ये कोलैटरल ओपन क्यों है, कोलैटरल क्लोज्ड क्यों है, इसका रीजन तो आपको ऑलरेडी पता है। ओपन क्यों कह रहे होंगे? क्योंकि इसके बीच में कैम्बियम मौजूद होगा, और कैम्बियम किसके बीच में मौजूद होता है, इसका एग्जाम्पल क्या बोलोगे? डाइकॉट Stem, ठीक है। यहां पर क्या है? Close, that means cambium absent है, और कैम्बियम एब्सेंट कहां होता है ये हमने पढ़ा हुआ है, मोनोकॉट Stem एंड Leaf, चाहे डाइकॉट हो चाहे मोनोकॉट। यहां पर क्या होता है बच्चों, कैम्बियम मिलेगा ही मिलेगा, तभी हम बाइकोलैटरल को बोलते हैं ये हमेशा ओपन रहते हैं for growth, they are always open for growth, ठीक है। अब तुम सोच रहे होगे कि मैम यही डायग्राम तो हमने डिट्टो पहले भी बनाया हुआ है, तो फिर फर्क क्या है? बच्चों फर्क बेसिस का है। फर्क किसका है? फर्क बेसिस का है। जैसे मैं भी आपको अपना बच्चा बोलती हूँ, ठीक है, आपके मम्मी पापा ही बोलते हैं, ठीक है, दोनों गलत नहीं बोल रहे, मैं आपको पढ़ा रही हूँ उससे प्यार से बच्चा या बेटा कर, करती हूँ, उनका भी कहना बिल्कुल सही है, तो हम दोनों का बेसिस इज अलग है ना। सिमिलरली कैम्बियम यहां पर हमने किस बेसिस पे डिफाइन किया है? कंजॉइंट। कंजॉइंट को किस बेसिस पे डिफाइन किया है? कैम्बियम है या नहीं है, तो ओपन और क्लोज। यहां पर हमने किस बेसिस पे डिफाइन किया है कि फ्लोएम का नंबर कितना है। फ्लोएम का नंबर एक ही होता है तो कोलैटरल। अगर फ्लोएम और जाइलम के बीच में कैम्बियम है तो ये, ये पूरा का पूरा सिस्टम तीन नाम से जाना जाएगा। ये कंजॉइंट भी है क्योंकि जाइलम और फ्लोएम सेम रेडियस पर है, क्योंकि फ्लोएम एक है ये कोलैटरल भी है, है ना, और कैम्बियम प्रेजेंट है तो ये ओपन भी है। ये तीनों बातें इस डायग्राम के लिए सही हैं। इस डायग्राम के लिए ये कंजॉइंट भी है बिल्कुल, क्योंकि फ्लोएम एक है तो ये कोलैटरल है, क्योंकि यहां पर कैम्बियम नहीं है तो ये क्लोज है। ये तीनों बातें इस डायग्राम के लिए एप्लीकेबल हैं। इस डायग्राम के लिए क्या-क्या एप्लीकेबल है? कंजॉइंट एप्लीकेबल है क्योंकि जाइलम और फ्लोएम सेम रेडियस पर हैं, ठीक है। और क्या एप्लीकेबल है? दो फ्लोएम है तो बाई कोलैटरल एप्लीकेबल है, कैम्बियम दिखता ही दिखता है तो ये ओपन भी है ऑलवेज, तो ये बात भी इसके लिए सही है, ठीक है। तो बेसिस अलग अलग है, बातें तो वही घुमा फिरा करके हम एक ही कर रहे हैं। क्लियर हो गया बच्चों? तो ये तो हमने मोटा मोटा सिस्टम पढ़ लिया है कि कंजॉइंट सिस्टम हो सकता है, रेडियल सिस्टम हो सकता है। रेडियल रूट्स में दिखता है, कंजॉइंट Stem और Leaf में दिखते हैं। अगर ओपन होगा तो डाइकॉट Stem में दिखेगा, क्लोज होगा तो मोनोकॉट Stem और Leaf में दिखता है। अब हम देखते हैं कि vascular tissue system root, stem, leaf में होते कैसे हैं प्रॉपर। अभी तो मोटा मोटा पढ़ा ना, अब डिटेल में जाकर के पढ़ेंगे। तो हम क्या करते हैं, हम कंपैरेटिव स्टडी करते हैं और फटाफट करते हैं रूट का कंपैरेटिव स्टडी।
यहां पर बच्चों आपको Root में पहला पॉइंट दिखाई दे रहा है कि रेडियल होगा, क्योंकि हमने ऑलरेडी पढ़ लिया है कि रेडियल सिस्टम में क्या होता है, किसमें मिलता है, Root में। R for radial, R for root. और हमने ये भी पढ़ा हुआ है कि यहां पर एक्सार्क अरेंजमेंट होती है। ये पहले क्लास में हमने पढ़ा था कि protoxylem present towards exarch means exit, याद कराया था ना, बाहर की तरफ, प्रेजेंट टुवर्ड्स पेरीफेरी, ये इनका फीचर है, ठीक है। अब हम कंपेयर करते हैं डाइकॉट को और मोनोकॉट Root को। फटाफट एनसीईआरटी का डायग्राम खोल करके बैठ जाओ, ठीक है। अब हम डाइकॉट और मोनोकॉट को क्या करने वाले हैं बच्चों, कंपेयर करने वाले हैं। अगर नहीं खोला है बच्चों, मैं टाइम दे रही हूँ, फटाफट खोल लो, क्योंकि उसी डायग्राम के हेल्प से हमें समझना है, ठीक है। आ जाओ यहाँ पर, मैं भी दिखा देती हूँ। ये डाइकॉट है, ये क्या है, डाइकॉट है। अब देखो ये सब रब करती हूँ, ठीक है, समझते हैं इसको। हम सिर्फ अंदर वाला हिस्सा समझ रहे हैं अब, क्योंकि हम सिर्फ Vascular Tissue System से कंसर्न्ड है। अब ध्यान से देखना बच्चों, कौन सा कलर ले, हाँ रेड लिया है। ये देखो यहाँ पर ये जाइलम है, ये मरून वाला क्या है, जाइलम है। अब इनका डायग्राम देखो, अगर मैं एक ये दिखाऊं तो ये देखो ऐसे बने हुए हैं, है ना। फिर जैसे जैसे बाहर की तरफ जा रहे हैं इनका साइज क्या होते जा रहा है, छोटा होते जा रहा है। क्या होते जा रहा है, छोटा। That means जो बड़ा साइज वाला जाइलम होता है उसको क्या बोलते हैं हम, मेटाजाइलम। जो छोटा साइज वाला जाइलम होता है उसको क्या बोलते हैं हम, प्रोटोजाइलम। तो आप खुद देखो प्रोटोजाइलम बाहर की तरफ है, ये देखो सबसे छोटा है और सबसे बाहर की तरफ है, ये सबसे बड़ा है, ये सबसे अंदर की तरफ है। तो इसी अरेंजमेंट को हम क्या बोलते हैं, इसी अरेंजमेंट को हम एक्सार्क बोलते हैं, जो मैंने आपको पहले की क्लासेस में भी पढ़ा रखा है, इसलिए वहां पर एक्सार्क लिखा था। अब यहाँ पर जाइलम की शेप देखो, ये शेप कैसी है, हेक्सागोनल है। कैसी है, हेक्सागोनल है डाइकॉट में, ठीक है। तो पहले हमने पढ़ा है एक्सार्क क्यों है, फिर हमने उसका शेप पढ़ा कितना है, सॉरी कैसा है, हेक्सागोनल है। और कितने जाइलम के बंडल्स है, एक यहां दिखाई दे रहा है, एक यहां दिखाई दे रहे हैं लाइन से, एक यहां दिखाई दे रहे हैं और एक यहां दिखाई दे रहे हैं, चार, ठीक है। तो जब चार होता है तो हम उसको क्या बोलते हैं, हम उसको बोलते हैं चार स्टैंड्स फॉर टेट्रा। तो जाइलम की जो अरेंजमेंट एनसीईआरटी दिखाती है वो चार जाइलम्स के बंडल्स दिखाती है, हम उसको बोलते हैं टेट्रार्क। ये दो भी हो सकते हैं तो डायार्क, तीन होंगे, सिर्फ तीन होते तो ट्रायार्क, और चार हैं तो हम उसको क्या बोलेंगे, हम चार हैं तो उसको बोलेंगे टेट्रार्क, ठीक है। तो आओ लिखते हैं, आओ लिखते हैं बच्चों डाइकॉट Root में, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे जाइलम की। तो जाइलम के बंडल्स का जो नंबर है, जाइलम के जो बंडल्स का नंबर है, it can vary from two to six, ठीक है। अगर दो होता है तो हम उसको बोलते हैं डायार्क, छह होगा तो हम उसको क्या बोलते हैं, हेक्सार्क। इन एनसीईआरटी एनसीईआरटी कितना दिखाती है बच्चों? चार, तो हम उसको क्या बोलते हैं? टेट्रार्क, ठीक है। बट ये सारा पॉसिबल है, ये सारे कंडीशंस पॉसिबल हैं, ठीक है। एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग जाएं तो टेट्रार्क है। तभी मैंने बोला था कि मैंने भी चार बनाया हुआ है, डजेंट मीन हर बार चार ही हो, दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, डिपेंड करता है डाइकॉट है तो। और हमने साइज भी पढ़ा, साइज कैसा है जाइलम का? साइज है हेक्सागोनल। और अभी मैंने कैम्बियम जो root देखा था वो डाइकॉट था, तो तुम्हें कैम्बियम दिखा था? नहीं दिखा था। कैम्बियम बाद में बनता है, ठीक है, कभी शुरू से प्रेजेंट नहीं होता इन केस ऑफ root. अगर वो डाइकॉट root है तो वो बाद में बन जाएगा, डेवलप्स लेटर ऑन, ठीक है, कब? During secondary growth. अब मैं आपको इसी तरीके से मोनोकॉट root का डायग्राम लेकर के एक्सप्लेन करती हूँ। ये देखो, ये मोनोकॉट root है। मोनोकॉट में चलो काउंट करते हैं जाइलम, मोनोकॉट में चलो काउंट करते हैं xylem. One two three four five six seven eight, ठीक है, मोर देन सिक्स है। मोर देन सिक्स होता है तो हम उसको कंडीशन को क्या बोलते हैं? पॉलीआर्क बोलते हैं। अब शेप देखना, ठीक है, अब नंबर काउंट करा दिया, अब शेप देखना। जो सबसे अंदर है उसकी साइज सबसे बड़ी है और जो सबसे इधर है उसकी साइज सबसे छोटी है। तो ये छोटा वाला कौन हो गया? प्रोटो। ये बड़ा वाला कौन हो गया? मेटा। तो यहां पर भी अरेंजमेंट कैसी है? यहां पर भी अरेंजमेंट एक्सार्क ही है और होगी भी, क्यों? क्योंकि ये root है। तो यहां पर भी चाहे डाइकॉट हो चाहे मोनोकॉट, एक्सार्क अरेंजमेंट है। साइज देखो, ठीक है, साइज के बारे में भी डिस्कस कर लिया हमने, नंबर्स के बारे में डिस्कस कर लिया, it is more than six. और क्या डिस्कस करना है? शेप। तो यहाँ पर देखो सर्कल शेप है, है ना, वहां पे क्या था? हेक्सागोनल। यहां पर कैम्बियम दिखाई दे रहा है? नहीं। बाद में कभी दिखाई देगा? नहीं, क्योंकि कैसे root है? मोनोकॉट root. मोनोकॉट में सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती है। आ जाओ फटफट लिखते हैं बच्चों इसको। मोनोकॉट root में अगर जाइलम बंडल्स की बात करें तो it is more than six. More than six वाली कंडीशन को क्या बोलते हैं हम? पॉलीआर्क, ठीक है। साइज कैसा था? यहाँ साइज लिख दिया है, sorry it's not size it's shape, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं शेप की बात करूं तो इट कैन बी ओवल और सर्कुलर या यू कैन से स्फेरिकल, ठीक है। और यहाँ पर कैम्बियम कभी नहीं बनता, पहले से मौजूद भी नहीं है और कभी बनता भी नहीं है, ठीक है। तो ये हमने डिस्कस कर लिया है किसका? Vascular tissue system root का डिस्कस कर लिया है, डाइकॉट और मोनोकॉट। अब हम किसका डिस्कस करेंगे बच्चों? अब हम डिस्कस करेंगे Stem का। फटाफट आ जाओ, Stem के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। Stem के बारे में डिस्कस करेंगे तो Stem में कैसी अरेंजमेंट होती है? एंडार्क अरेंजमेंट होती है। एंडार्क को रिलेट करवाया था मैंने एंडो से। एंडो का मतलब अंदर की तरफ, तो क्या चीज अंदर होती है? प्रोटोजाइलम अंदर होती है। प्रोटोजाइलम टुवर्ड्स पिथ, क्योंकि पिथ अंदर होता है ना, या कह सकते हो टुवर्ड्स इनर साइड।
ठीक है, मैंने बोला था हमेशा एक के रिस्पेक्ट में याद करना, चाहे प्रोटो चाहे मेटा, मैं बोलती हूँ प्रोटो के रिस्पेक्ट में याद करो। तो अब बात करते हैं स्टील के बारे में। तो यार स्टील हमने पढ़ा हुआ है ना, स्टील क्या होता है, वो सारा चीज जो एंडोडर्मिस के अंदर हो वो स्टील कहलाता है। तो चलो आओ देखते हैं डाइकॉट और मोनोकॉट में फर्क क्या है। फटाफट एनसीईआरटी का डायग्राम खोल करके बैठ जाना, क्योंकि उससे ही बातें समझ में आएंगी। यहां पर देखो, ये किसका डायग्राम है, ये मोनोकॉट Stem का डायग्राम है। ये देखो, ये सर्कुलर डायग्राम है, इसमें ज्यादा डिटेलिंग नहीं दी हुई है। डिटेल हम तब करते हैं जब और माइक्रोस्कोपिक लेवल पर देखें। मोटा मोटा यहाँ पर देखें तो ये सारे क्या हैं, ये सारे वैस्कुलर बंडल्स हैं। ये देखो, ये सारे, ये सारे, एक second, let me change the colour. ये सारे क्या हैं, ये ये सारे वैस्कुलर बंडल्स हैं। इनकी कोई प्रॉपर अरेंजमेंट नहीं है, ये तितर बितर है, हर जगह फैले हुए हैं, ऑल अराउंड तुम्हें फैला हुआ दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो यहां पर हम बोलते हैं कि जो वैस्कुलर बंडल है वो स्कैटर्ड है। क्या है, स्कैटर्ड है। और अगर मैं आपको डाइकॉट Stem की दिखाऊं, ठीक है, डाइकॉट Stem को जब हम कट करके देखते हैं, तुम्हारी एनसीईआरटी में भी डायग्राम बना हुआ है, तुम देख सकते हो। ठीक है, तो देखो ये वाला डायग्राम देखना, सर्कुलर वाला। ठीक है, यहां पर स्टील के अंदर क्या क्या आ जाएगा, तुम्हारा पेरिसाइकिल आ जाएगा और ये वैस्कुलर बंडल आएगा। ये देखो, ये सारे के सारे वैस्कुलर बंडल्स की अरेंजमेंट है। ये कितने प्रॉपरली अरेंज्ड है ना, रिंग के फॉर्म में प्रॉपरली अरेंज्ड है, पूरी की पूरी एक रिंग बना रहे हैं। तो प्रॉपर अरेंजमेंट कहां पर दिखाई दे रही है, प्रॉपर अरेंजमेंट आपको दिखाई दे रही है डाइकॉट Stem में। वहां पर तो तितर बितर थे, स्कैटर थे। तो ये बात हम लिखेंगे, ठीक है, ये बात हम लिखेंगे। तो आओ लिखते हैं। स्टील की बात करें तो यहाँ का जो स्टील है बहुत प्रॉपरली अरेंज्ड है, it is properly arranged in a ring, properly arranged in a ring. इस सिस्टम को हम you steel बोलते हैं। यू मतलब सच्चा वाला, अच्छा वाला स्टील है। देखो यार, स्टील के भी ना बहुत सारे टाइप्स होते थे जो पहले पढ़ाए जाते थे, अब वो आपके सिलेबस में रिक्वायर्ड नहीं है, वो सारा सारी पुरानी बातें हैं। ठीक है, बट ये याद रखना कि जब प्रॉपरली अरेंज होता है रिंग में तो उसको हम you steel बोलते हैं। यहाँ पर कैसा था, यहाँ पर स्कैटर्ड था, कोई भी प्रॉपर अरेंजमेंट नहीं थी, तो हम ऐसे को क्या बोलते हैं, एटैक्टोस्टील बोलते हैं। तो मोनोकॉट में कैसा है, एटैक्टोस्टील है। अगर मैं वैस्कुलर बंडल्स की बात करूं, किसकी बात करूं बच्चों, वैस्कुलर बंडल्स की, तो वैस्कुलर बंडल्स यहां पर कैसे होंगे, देखो अगर Stem है तो सब में कंजॉइंट लिख दो, कंजॉइंट तो होगा ही होगा, और अगर Stem है तो कोलैटरल भी होगा ही होगा, कोई नई बात नहीं है। ठीक है, कोलैटरल लिख दिया दोनों में, बट फर्क किसमें आएगा, फर्क आएगा कैम्बियम है या नहीं है। अगर डाइकॉट है तो कैम्बियम होगा, और कैम्बियम होता है तो हम क्या बोलते हैं, ओपन। डाइकॉट है, सॉरी मोनोकॉट है, कैम्बियम नहीं होगा, दरवाजे बंद हैं सेकेंडरी ग्रोथ के लिए, तो दैट इज क्लोज्ड। ठीक है, नेक्स्ट है बंडल शीट। बंडल शीट से क्या समझते हो, देखो नाम से ही मतलब निकल जाएगा। ये देखो, ये हमारे वैस्कुलर बंडल्स हैं, ठीक है, जिसमें जाइलम और फ्लोएम दोनों है। जो लेयर वैस्कुलर बंडल को सराउंड करके रखती है, देखो ये देखो जैसे मैं बना रही हूं, जो लेयर वैस्कुलर बंडल को सराउंड करके रखती है उसको हम बोलते हैं बंडल शीट, उसको हम बोलते हैं बंडल शीट। यहां पर आप देखो, मैं डायग्राम आपको दिखा दूं, अगर मैं डाइकॉट का दिखाऊं तो डाइकॉट में ऐसी कोई लेयर नहीं है जो वैस्कुलर बंडल, ये तुम्हारे वैस्कुलर बंडल ही तो है, ये सारा का सारा क्या है, ये सारे के सारे जाइलम्स हैं, ठीक है, और तुम्हारे फ्लोएम है। तो आप देखो ये जाइलम है, ये फ्लोएम है, सेम रेडियस पर है, तभी तो कंजॉइंट बोलते हैं। अब देखो यहाँ पर ऐसा कोई इनको अरेंज कर, मतलब सराउंड करके नहीं रख रहा, कोई भी लेयर उनको यहाँ पर ऐसे सच सराउंड करके नहीं रख रहा, तो हम यहाँ पर बोलेंगे बंडल शीट नहीं है। चलो मोनोकॉट Stem में देखते हैं। ये रहा हमारा मोनोकॉट Stem, ये रहा हमारा मोनोकॉट Stem, ठीक है। इतना अच्छा डायग्राम एनसीईआरटी का नहीं है, ठीक है, आप देखना आपको ये सेल्स इतने प्रॉपरली नहीं दिखाई देंगे, ठीक है। और मैंने आपको बताया, ये देखो, ये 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 जो मुंह जैसा लग रहा है ना, इसी को तुम इसी को तुम थोड़ा और अच्छे से माइक्रोस्कोप की क्वालिटी में देखोगे तो इस तरीके दिखा, दिखाई देगा। एक तो ऐसा लग रहा है ना किसी का फेस है, ठीक है। तो ये एक वैस्कुलर बंडल है, ठीक है, ये एक वैस्कुलर बंडल है। देखो जाइलम है ये पिंक वाला, ये ये वाले जो क्या है, ये तुम्हारे फ्लोएम है, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये जो तुम्हारा स्ट्रक्चर है बीच में, ये सारे जाइलम और फ्लोएम है। और जाइलम और फ्लोएम क्या होता है, वैस्कुलर बंडल होता है। इसके सराउंडिंग आपको ये सेल्स दिखाई दे रही हैं, इसके सराउंडिंग ये सेल्स दिखाई दे रही है, मतलब वैस्कुलर बंडल को सराउंड करने के लिए यहां पर सेल्स हैं, मतलब यहां पर बंडल शीट सेल्स मौजूद हैं। और वो भी कैसे, मैंने आपको बताया था जब ऐसे सेल्स बना होता है तो उसको क्या बोलते हैं, स्क्लेरेनकाइमेटस। तो आप देखो हमने यहाँ पर क्या लिखा है, हमने यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर बंडल शीट सेल है, मतलब सेल्स हैं जो वैस्कुलर बंडल को सराउंड करती हैं, और वो भी कैसी सेल्स हैं, स्क्लेरेनकाइमेटस। तो बच्चों इस बात को हम लिखेंगे, ठीक है। बंडल शीट सेल यहां तो नहीं होती है, रीजन देख लिया था डायग्राम में। देखो एनाटॉमी में रीजन क्या होगा, डायग्राम देख करके समझोगे। देखा नहीं था, यहां पर थे, और वो भी कैसे, स्क्लेरेनकाइमेटस। कैसे सेल्स के बने हुए थे वो sheet, sclerenchymatous bundle sheath cell, sclerenchymatous bundle sheath cell, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, साइज की बात करते हैं। ये देखो डाइकॉट की अगर बात करूं बच्चों, ये डाइकॉट है, तो डाइकॉट में सारे के सारे वैस्कुलर बंडल्स, ये सारे के सारे वैस्कुलर बंडल्स हैं, ये लगभग सेम साइज के तो हैं, तो लिखते हैं, लिखते हैं बच्चों यहाँ पर सेम साइज ऑलमोस्ट। बट अगर मैं मोनोकॉट Stem की बात करूं, अब ध्यान से देखना, मोनोकॉट Stem की बात करूं, एक सेकेंड, हाँ ये देखना, ये एनसीईआरटी में भी प्रॉपरली दिया हुआ है। ये देखो जो सेंटर के हैं, ठीक है, ये जो सेंटर वाले हैं इनका साइज बड़ा है, है ना, लेकिन जो पेरीफेरी पर हैं उनका साइज छोटा है। बाहर उनकी डेंसिटी ज्यादा है क्योंकि छोटे हैं ना तो ज्यादा नंबर आ सकता है। यहां पर कम डेंस है, इतना घना नहीं है। क्यों? क्योंकि लार्जर साइज है तो इतना ज्यादा एकोमोडेट नहीं किया है। तो इस बात को भी लिखेंगे बच्चों कि यहां पर साइज सेम सेम नहीं है, ठीक है। तुम्हें दो तरीके के बंडल्स मिल रहे हैं, एक लार्जर वाले कहां पर, सेंटर पर, ठीक है, और जो लार्जर वाले सेंटर पर हैं वो लेस डेंस हैं, इतने ज्यादा नंबर में मौजूद नहीं है। जो स्मॉलर वाले हैं वो कहां पर दिखाई दे रहे हैं, किनारे पर, किनारे का मतलब पेरीफेरी पर, और ज्यादा अमाउंट में है, ज्यादा अमाउंट में है मतलब that is more dense, more dense. यही सारी बातें बच्चों जो आपको समझनी है, ठीक है, क्लियर हो गया। अब ये तो हमें पता ही है कि जाइलम है, तो यहां पर मैंने ऑलरेडी लिख दिया है कि ये क्या होंगे, एंडार्क। यहां पे भी क्या होगा, एंडार्क, ठीक है। आप चाहो तो प्रूफ भी दिखा सकती हूं मैं आपको, ये देखो आप खुद देख लो, ये पिंक वाले जो है ना ये सारे के सारे जाइलम है। देखो छोटा जाइलम अंदर की तरफ है, बड़ा जाइलम बाहर की तरफ है। ये बड़ा जाइलम किसको फेस कर रहा है, एपिडर्मिस को। ये छोटा जाइलम किसको फेस कर रहा है, पिथ को। तो जो पिथ को फेस करे, जब प्रोटोजाइलम पिथ, ये छोटा वाला क्या है, प्रोटोजाइलम, जब प्रोटोजाइलम, ये प्रोटो प्रोटोजाइलम जब पिथ को फेस करता है तो हमने अभी लिखा था ना, उसको क्या बोलते हैं, एंडार्क। देखो मैंने यहाँ लिखा भी हुआ है, मैंने यहाँ लिखा भी हुआ है, जब प्रोटोजाइलम पिथ की तरफ हो तो उसको बोलते हैं एंडार्क। तो मैंने आपको प्रूफ भी दे दिया। अब मैं बात करती हूँ वाटर कैविटी। यहाँ पर एज सच कोई वाटर कैविटी हमारी एनसीईआरटी नहीं लिखती है। एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है कि वाटर कैविटी सिर्फ और सिर्फ कहाँ पे प्रेजेंट होती है, सिर्फ और सिर्फ ये प्रेजेंट होगी मोनोकॉट Stem में, ठीक है। ये देखो मैं आपको दिखा भी देती हूँ डायग्राम में, ये देखो ये रहा। अब आपको ये चीज देखो, ये एक एक वैस्कुलर बंडल है, ऐसा नहीं लग रहा है कि इसका आंख है, इसका नाक है, इसका किसी का फेस लग रहा है, है ना। इसको अगर मैं थोड़ा जूम करके सिर्फ इसी की शक्ल दिखाऊं, सिर्फ इसका, इस एक वैस्कुलर बंडल का शक्ल दिखाऊं तो ऐसा दिखाई देगा, ऐसा दिखाई देगा। और ये जो खाली स्पेस है ना, इसी को हम बोलते हैं वाटर कैविटी। और ये वाटर कैविटी सिर्फ मोनोकॉट Stem में दिखाई देती है, ये हमारे डाइकॉट में नहीं दिखाई देती। ये कैसे बनती है? ऐसी कैविटी को बच्चों, ऐसी कैविटी को हम क्या बोलते हैं? ऐसी कैविटी को हम शाइजो साइजोलाइसिजिनस कैविटी बोलते हैं, साइजोलाइसिजिनस कैविटी बोलते हैं। साइजो का मतलब क्या होता है? जब सेल की साइज डिक्रीज होने लगे, है ना, तो डिक्रीज होगी सेल की साइज तो ऑब्वियसली स्पेस क्रिएट होगा। अगर कोई चीज छोटी हो जा रही है तो किसी चीज के लिए तो स्पेस बन रही है, ठीक है। तो यहां पर जो कैविटी बनती है वो दो कारण से बनती है। एक शाइजो, शाइजो का मतलब है सेल के साइज का रिड्यूस होना और सेल में सेपरेशन आना। सेपरेशन आएंगे तो भी तो गैप क्रिएट होगा ना, सब चिपक चिपक के बैठे हैं तो गैप कोई नहीं है, सेपरेट होने लगे तो गैप आने लगता है। और लाइसी का मतलब क्या आता है? लाइसी मतलब लाइसिस से आया, लाइसिस का मतलब डेथ है ना, डेथ से रिलेट करते हैं, दैट मींस ब्रेकडाउन। तो यहां पर ये जो खाली स्पेस क्रिएट हो रहा है ये दो वजह से हो रहा है कि जो प्रोटोजाइलम की सेल्स हैं वो साइज अपना छोटा करती हैं, उनके बीच में सेपरेशन होता है और कुछ सेल्स का ब्रेकडाउन होता है, तो बड़ी सी गैप क्रिएट हो जाती है। And that gap, that cavity is said to be water cavity, which is only seen in case of monocot, not in case of dicot. So we have covered the entire diagram किस बेसिस पे? Vascular Tissue System के बेसिस पे, और उसको हमने पॉइंट वाइज कवर भी कर लिया है, लिख भी लिया है, ठीक है बच्चों। तो अब हम जो नेक्स्ट पढ़ने वाले हैं, stem और root का तो पढ़ लिया, now the next would be vascular tissue system of leaf, ठीक है, vascular tissue system of leaf. तो चलो आओ पढ़ते हैं यार, चलो आओ पढ़ते हैं। Leaf का जो Vascular Tissue System होता है, हमने देख लिया था कि leaf में भी क्या होता है, कंजॉइंट सिस्टम होता है। तो पहली बात लिखो कंजॉइंट, और क्या होगा, कोलैटरल, ठीक है, कंजॉइंट होगा, कोलैटरल होगा, और सेकेंडरी ग्रोथ होती नहीं तो कैम्बियम होता नहीं तो क्लोज्ड। यहां पर बंडल शीट सेल्स प्रेजेंट होती हैं, मतलब लेयर प्रेजेंट होती है अराउंड वैस्कुलर बंडल, बट वो किसकी बनी होती है, पेरेन्काइमा के सेल्स की। तो हम ऐसे को क्या बोलेंगे, पेरेन्काइमेटस बंडल शीट। क्या बोलते हैं, पेरेन्काइमेटस बंडल शीट। पढ़ा तो हुआ है हमने फोटोसिंथेसिस वाला चैप्टर, ठीक है, दिखाया था ना ट्रांस एनाटॉमी में कि वैस्कुलर बंडल के अराउंड एक सेल प्रेजेंट होती है लेयर में, उसको बोलते हैं बंडल शीट सेल, ठीक है। तो बंडल शीट का मतलब आपको ऑलरेडी पता है, अगर वो सेल्स पेरेन्काइमेटस की हो तो पेरेन्काइमेटस बंडल शीट, स्क्लेरेन्काइमा की हो तो स्क्लेरेन्काइमेटस बंडल शीट, है ना। तो यहां पर मान लो ये leaf है, ठीक है, leaf हमें दिखता ऐसा है, leaf को जो तुम कट करोगे तो तुम्हें सेंटर में वैस्कुलर बंडल दिखाई देगा, ठीक है, और इसके अराउंड पेरेन्काइमा की सेल्स लगी होती है, ठीक है, इसीलिए हम ऐसे को क्या बोलते हैं, parenchymatous bundle sheet cell. Clear है। अब leaf बच्चों दो तरीके की होती है, कौन कौन सी, डाइकॉट एंड मोनोकॉट। ये देखो इसकी एनाटॉमी है, ये हमारी किसकी एनाटॉमी है? ये डाइकॉट की एनाटॉमी है, ठीक है। तो आप देख सकते हो बच्चों यहाँ पर बंडल शीथ सेल लिखा हुआ है, ये बीच का वैस्कुलर बंडल है, ये बीच का वैस्कुलर बंडल है, है ना, और उसको सराउंड करने वाली लेयर को हम क्या बोलते हैं? वैस्कुलर बंडल शीट सेल, जो किसकी बनी हुई है? पैरेन्काइमा की बनी हुई है। अगर मैं डाइकॉट की बात करूं तो डाइकॉट में कैसा वनेशन होता है यार? डाइकॉट में रेटिकुलेट वनेशन होता है, ऐसे नेटवर्क लाइक, ऐसे नेटवर्क लाइक वनेशन होता है, है ना। तो वैस्कुलर बंडल के साइज सेम नहीं होंगे, क्यों? क्योंकि नेटवर्क कहीं पर घना हो सकता है, कहीं पर कम नेटवर्क होगा। तो जहां पर ज्यादा डेंसिटी होगी वहां पर, जैसे फॉर एग्जांपल जहां पर वेन्स थिक होंगे, ठीक है, जहां पर थिकर वेन्स होगा वहां पर तुम्हें लार्ज साइज वैस्कुलर बंडल मिलेगा, ठीक है। तो हम ये बात लिखेंगे कि in case of dicot leaf, in case of dicot leaf different size of vascular bundle can be seen, different size of vascular bundles, different size of vascular bundles. जहां पर ये चीज आपने याद रखनी है बच्चों, जहां पर थिक वेन होगा, thicker vein will have large size of vascular bundle, ठीक है, और जहां पर थिनर वेन्स होंगी, इतना नेटवर्क नहीं होगा, वहां पे you will see small size of vascular bundle. तो अगर आपसे सवाल पूछा जाए क्या डाइकॉट में same type of vascular bundles होंगे with respect to size, no, not at all. Why? Reason हमें पता है, बिकॉज डाइकॉट में रेटिकुलेट वनेशन होता है तो नेटवर्क पे डिपेंडेंट होगा, जहां पर घना होगा वहां पर लार्ज साइज होंगे, जहां पर कम नेटवर्क होगा वहां पर स्मॉल साइज होंगे। अब यहाँ पर मोनोकॉट दिया हुआ है, मोनोकॉट में यार मोनोकॉट को आइसोबाइलेटरल बोलते हैं, तो इनका ज्यादा से ज्यादा सारा चीज सेम होता है, आइसो का मतलब सेम। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ ना, अगर मैं इसकी बात करूं तो मैं लिखूंगी in case of, in case of monocot leaf, monocot leaf कौन सी वनेशन होती है? पैरेलल वनेशन होती है, पैरेलल वनेशन। तो पैरेलल वनेशन की वजह से बच्चों, एक सेकेंड, पैरेलल वनेशन की वजह से you will have same size vascular bundle, same size vascular bundle, ठीक है। वीबी का मतलब vascular bundle, except at midrib, क्योंकि मिडरिब पे थोड़ा थिक हो सकता है ना, तो मिडरिब को हटा दो तो बाकी जगह तुम्हें जो वैस्कुलर बंडल का साइज मिलेगा वो बिल्कुल सेम मिलेगा। बस इतनी सी बात है जो आपने याद रखनी है with respect to vascular system of leaf, ठीक है बच्चों। तो बस इतना ही है।
यस यस यस। और एक और चीज आप देख सकते हो मोनोकॉट में कि मोनोकॉट में जाइलम कहाँ है, ऊपर की तरफ, ऊपर वाली सरफेस को हम क्या बोलते हैं, एडैक्सियल, ठीक है। और फ्लोएम किधर को फेस कर रहा है, नीचे वाले को, तो हम क्या बोल सकते हैं, अबैक्सियल, ठीक है। ये भी छोटी सी बात है जो आप नोट कर सकते हो। तो हमने सारे Tissue System कवर कर लिया है बच्चों। आओ थोड़े से क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहली बात कि which is not true for monocot stem. तो मोनोकॉट Stem में स्क्लेरेनकाइमेटस, यस मैंने याद करवाया था एम एस धोनी, तो स्क्लेरेनकाइमेटस हाइपोडर्मिस होती है, true. Presence of water canals in pith, water canal अभी हमने पढ़ा था, वाटर कैविटी होती है। कंजॉइंट सिस्टम होता है, कोलैटरल सिस्टम होता है, क्लोज्ड। अच्छा पिथ तो मोनोकॉट Stem में होता ही नहीं ना, पिथ हम कहाँ बोलते हैं मोनोकॉट Stem में, पिथ तो एब्सेंट होता है मोनोकॉट Stem में। ये देखो पढ़ा हुआ है हमने, एक सेकंड तो बहुत ज्यादा आगे चला गया, एक सेकंड, ये देखो पिथ तो मोनोकॉट Stem में होता ही नहीं, तो पिथ में वाटर कैविटी कहाँ से आ जाएगी? वाटर कैविटी होती जरूर है बच्चों, बट नॉट इन पिथ ना। तो ये सारी चीजें ध्यान से पढ़नी है, ठीक है, ये गलत दिया हुआ है। कंजॉइंट सिस्टम होता है, कोलैटरल सिस्टम होता है, क्लोज्ड होगा, बिल्कुल सही है, ये सारे वर्ड सही हैं। बंडल शीट प्रेजेंट होती है, बिल्कुल, कैसी bundle sheet, sclerenchymatous bundle sheet, ठीक है। तो जो गलत है विच दैट इज सेकेंड वाला पॉइंट। नेक्स्ट है vascular bundles are conjoint, collateral, endarch and lack of cambium between xylem and phloem. देखो कंजॉइंट है, कोलैटरल है, कंजॉइंट, कोलैटरल, एंडार्क, ये सारा Stem को बता रहा है। और कैम्बियम भी नहीं है, तो ये क्लोज Stem, क्लोज किसमें होगा, मोनोकॉट में। तो ये मोनोकॉट Stem की बात कर रहा है यार, किसकी बात कर रहा है, मोनोकॉट Stem की। अब तुम्हें मोनोकॉट पहचानना है, ठीक है। मो-, अच्छा सब में प्रेजेंट होते हैं बट नॉट इन, मतलब ये मोनोकॉट है, ये मोनोकॉट है, ये मोनोकॉट है, तो सब में ये सारा सिस्टम मिलेगा, कंजॉइंट, कोलेटरल, एंडार्क और कैम्बियम नहीं, मतलब क्लोज सिस्टम। किसमें नहीं मिलेगा, सनफ्लावर में। सनफ्लावर क्या होता है बच्चों, डाइकॉट होता है। अब आप सोचो कि मैम एग्जाम्पल्स कैसे याद करें, बच्चों जब मॉर्फोलॉजी पढ़ लोगे ना तो आपको बाय डिफॉल्ट ये सारे पता चल जाएँगे। और वैसे भी धीरे धीरे करके जैसे जैसे आपको पता चलते जा रहा है डिफरेंट चैप्टर्स में मोनोकॉट, डाइकॉट, फोटोसिंथेसिस में भी हमने एग्जाम्पल पढ़ा था, एक पेज बना लो मोनोकॉट्स का और डाइकॉट्स का और start writing all the examples over there. कुछ हम मॉर्फोलॉजी में भी पढ़ेंगे, ठीक है, मेनली मॉर्फोलॉजी में पढ़ेंगे एग्जाम्पल्स। नेक्स्ट है monocot differs from dicot stem in having. देखो एंडार कोई डिफरेंस नहीं है, एंडार तो दोनों Stem है तो दोनों में होगा, तो इसमें कोई डिफरेंस तो नहीं है। कोलैटरल वैस्कुलर बंडल, कोलैटरल भी दोनों में होता है, कोई डिफरेंस नहीं है। Well developed pith, monocot stem में पिथ होती ही नहीं है, मोनोकॉट Stem डाइकॉट से अलग है क्योंकि उसके पास पिथ होता है, गलत बात। पॉलीमॉर्फिक वैस्कुलर बंडल्स, यस ये सही है। पॉलीमॉर्फिक क्यों बोल रहे हैं बच्चों? पॉलीमॉर्फिक इसलिए बोलते हैं, मैं तुम्हें रीजन दिखा देती हूँ, क्योंकि यहाँ पर डिफरेंट साइज के वैस्कुलर बंडल दिखाई दे रहे हैं। जो बीच में उसकी साइज बड़ी है, जो बाहर है उसकी साइज छोटी है। तो ये पॉइंट हम लिख भी सकते हैं बच्चों, different size of vascular bundles होने की वजह से ऐसे वैस्कुलर बंडल्स को हम क्या बोलते हैं? ऐसे वैस्कुलर बंडल्स को हम पॉलीमॉर्फिक वैस्कुलर बंडल बोलते हैं। तो पॉलीमॉर्फिक वैस्कुलर बंडल किसका फीचर है? ये मोनोकॉट Stem का फीचर है, ठीक है। हाँ एक सेकेंड, हाँ तो यस ये इसीलिए डाइकॉट से अलग है। Next, centripetal and centrifugal xylem are the important features of. अच्छा ये तुम किसके रिस्पेक्ट में याद करोगे? एंडार्क और एक्सार्क के रिस्पेक्ट में, ठीक है। अब मैं तुम्हें दोबारा से बताती हूँ, एंडार्क फटाक से रिवाइज कराऊँगी बच्चों। एक्सार्क, एक्सार्क में क्या होता है? प्रोटोजाइलम छोटा वाला बाहर की तरफ होता है, बड़ा वाला अंदर की तरफ मिलेगा। एंडार्क में क्या होता है? प्रोटोजाइलम अंदर की तरफ मिलता है, मेटा बाहर की तरफ मिलेगा, प्रोटो मेटा। ऐसा किसमें होता है? Root में होता है। ऐसा किसमें होता है? Stem में होता है। अब ध्यान से सुनना, हम बोलते हैं प्रोटो पहले बन जाता है, पहला जाइलम जो बने वो प्रोटो है, बाद में जो बने वो मेटा है। जो पहले बन गया, ठीक है, उसके बाद मेटा बना, तो ग्रोथ सेंटर से शुरू हुई, पेरीफेरी तक गई, सेंटर से शुरू होकर के पेरीफेरी तक गई, ऐसे ग्रोथ को सेंट्रीफ्यूगल बोलते हैं। तो Stem में सेंट्रीफ्यूगल ग्रोथ मिलती है। यहां क्या हुआ? प्रोटो पहले बना, कहां पर? पेरीफेरी में, फिर किधर की तरफ मेटा बना है? सेंटर। तो ग्रोथ कहां से हो रही है? पेरीफेरी से सेंटर। जब टुवर्ड सेंटर जाते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? सेंट्रीपिटल ग्रोथ। क्या बोलते हैं? सेंट्रीपिटल। तो देखो सेंट्रीपिटल किसमें लिखा है हमने? Root में लिखा है। सेंट्रीफ्यूगल किसमें लिखा है? Stem में लिखा है। तो root and stem respectively, yes ये सही है, ठीक है। और exarch and endarch respectively, root में एक्सार्क, Stem में एंडार्क, ये भी सही है, ठीक है। That means both A and B are correct. तो जो हमारा ऑप्शन बना वो कौन सा बना? Option number D. So yes बच्चों, this was all for this lecture. Next lecture में मिलेंगे तो वी विल टॉक अबाउट कि what is secondary growth. So I would request कि आप सब पढ़ करके आओ, क्योंकि आप पढ़ के नहीं आओगे कैम्बियम एंड ऑल, रिविजन करके आना बच्चों, तो हमारा सेकेंडरी ग्रोथ पढ़ना थोड़ा ईजी हो जाएगा। तो नेक्स्ट lecture में मिलते हैं बच्चों, तब तक के लिए bye bye and take care.